हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? तो जितने भी लोग आने वाले थे जल्दी से आ गए हैं ना? तो टाइम हो गया है। Shiv Tripathi, we have started. Shivi, आज पहली बार मैंने आपको देखा। नयन नियोल, ग्रेट। यहाँ पे काफी लोग नए नए दिख रहे हैं मुझे। एंड सोनू कुमार, डॉक्टर राहम तो हमारे पास हैं। मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ अक्षय, पृथ्वी किरण, उमेश यादव, दक्ष, गुड आफ्टरनून बेटा। अच्छा सुनो, सबसे पहले तो अब हम आपके आप बात कर लेते हैं क्या क्या करना। सबको मेरी आवाज क्लियर आ रही है ना? वैसे आपको अगर चाहिए तो यहाँ पर गूगल मीट का लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, तो जो भी लोग गूगल मीट पे ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस डिस्क्रिप्शन के थ्रू गूगल मीट पर ज्वाइन कर सकते हैं। So you are allowed to join on Google Meet if you want it. ठीक है, तो आप गूगल मीट पर भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। <coughs> वॉइस नहीं आ रही आपको? वॉइस तो क्लियर है आई बिलीव। वॉइस आ रही है ना? हाँ, वॉइस तो आ रही है। दक्ष अपनी कैम, अपने माइक्रोफोन को चेक करो। वॉइस बिल्कुल क्लियर है, मैंने चेक कर लिया है। ठीक है, voice is absolutely clear without any problems. चलिए, तो अब मैं आपको बता देता हूं कि हम किस तरीके से इस सेशन को चलाने वाले हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि हम इस सेशन को नीट के तरीके से चलाने वाले हैं। नीट का सारा का सारा पेपर एनसीईआरटी से आता है, तो आज मैं आपको पूरी की पूरी Physical Chemistry 11th क्लास की एनसीईआरटी करवाने वाला हूं। पूरा का पूरा Physical Chemistry of NCERT of class 11th। ठीक है, ओके। फिर आज के पहले सेशन में तो हम ये करने वाले हैं, आज के दूसरे सेशन के अंदर हम ये एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर के सारे के सारे क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम्पलर के डिटेल में समझने वाले हैं। दूसरी क्लास के अंदर कोई क्विज नहीं होने वाली है कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा आप उसका आंसर दोगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। We are going to understand the questions और हम ये समझने वाले हैं कि आखिरकार उस क्वेश्चन के अंदर एग्जामिनर क्या पूछना चाहता है और क्या समझाना चाहता है। So that's what we are going to meet. Google Meet का लिंक ओपन नहीं हो रहा, करके देखो तनु, हो जाएगा। <clears throat> हाँ, बहुत सारे लोग आ गए, ये लो।
ठीक है, आप क्लिक करोगे खुल जाएगा। एक बात बताइए ना प्लीज, 45 क्वेश्चन में से कितना न्यूमेरिकल और कितने 5 न्यूमेरिकल आते हैं बेटा? ज्यादा न्यूमेरिकल नहीं आते, 45 में से शायद 5 आते, बल्कि शायद उससे भी कम। बिल्कुल ओपन हो रहा है साक्षी, बिल्कुल चल रहा है, सारे के सारे ज्वाइन कर गए हैं। चांगदेव बांगर ने तो अपना कैमरा भी ऑन कर लिया है, खुशीपुरी भी आ गए हैं। सो एवरीबॉडी इज हियर, लेकिन हाँ आपकी आवाज वहां पर यूट्यूब पर नहीं जाएगी। एनीवे, तो अब दूसरी बात यह है कि अब हम क्या करने वाले हैं, we are going to do all the physical chemistry from NCERT। और आपको जो भी पूछना है आप मुझसे पूछ सकते हो। आपके चैट मुझे दिखाई दे रही है and I am able to see whatever you are saying. ठीक है, ठीक है, गूगल मीट पर एंटर करना है तो कर लो, आ जाओ। जो भी गूगल मीट पर आना चाहते हैं गूगल मीट पर आ जाइए, जो भी यहां पर करना चाहते हैं तो यहां पर कर लीजिए। एवरीथिंग इज ओपन। और आप अपना माइक ऑन कर सकते हो लेकिन अपनी स्क्रीन शेयर नहीं कर सकते। ठीक है, ठीक है, चलो let's begin over with the work. अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। देखो आप, अब सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या आपने <coughs> नहीं सशरेक, केमिस्ट्री में कोई एक्सेप्शन नहीं है। जिन लोगों को केमिस्ट्री आती नहीं है वो एक्सेप्शन के नाम पर ये अपने एक्सप्लेनेशन से बचने के लिए एक्सेप्शन वर्ड बोल देते हैं। बेटा एनसीईआरटी ही करवा रहा हूं, मोल कंसेप्ट की शॉर्ट ट्रिक भी करवा रहा हूं। तो चलिए सबसे पहली बात तो यह है कि आप सबसे पहले अपनी एनसीईआरटी की बुक उठाकर ले आइए। Everybody has your NCERT book with you. 11th class की पार्ट 1 एंड पार्ट 2 वी आर हैविंग द, मैंने अभी सेशंस जो बिल्कुल नई एनसीईआरटी है उसको भी डाउनलोड कर लिया है। अब मैं तो यही कहूंगा कि आप पिछले साल की एनसीईआरटी लेकर बैठ जाइए। अगर आपने पिछले साल की एनसीईआरटी डाउनलोड नहीं की हुई है then in that case it will be necessary कि आप पिछले साल की एनसीईआरटी कहीं से ढूंढ लीजिए। नहीं ढूंढ पा रहे हैं, आपके पास शायद प्रिंटेड कॉपी होगी और आपने पहले डाउनलोड कर ली होगी। तो चलिए let us begin over with the work. ठीक है, सबके पास अपनी अपनी एनसीईआरटी है ना? एनसीईआरटी में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम्म, किसी ने कुछ कहा? ओके, एब्सोल्युटली फाइन। चलिए, सबके पास एनसीईआरटी है ना? टोटल फिजिकल की वेटेज, टोटल फिजिकल की वेटेज है 18 क्वेश्चन, ओ, सिक्स, 17 क्वेश्चंस की, इनऑर्गेनिक की 18 क्वेश्चंस की, ऑर्गेनिक की 17 क्वेश्चंस की। टोटल हमारे पास है 50 क्वेश्चंस। ठीक है, नहीं 16 16 17, 16 16 18। ओके, चलो let's begin over with it. तो we are starting over with the first chapter and that first chapter is called some basic concepts of chemistry. ठीक है, ठीक है, so let's begin with some basic concepts of chemistry. आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर दिखाई दे रहा है। अब देखो यहां पर इस some basic concepts of chemistry के अंदर ये सारा का सारा पार्ट हिस्ट्री है और इसमें से क्वेश्चन नहीं आते। ठीक है, is this clear? Is this a marathon? Yes, this is a marathon and this is a super marathon, not just a marathon, this is a super marathon. तो ये पूरा का पूरा हिस्ट्री पार्ट है, इसके अंदर से कुछ भी नहीं आता। फिर यहां पर ये जो पार्ट है डेवलपमेंट ऑफ केमिस्ट्री, अगेन इसमें से क्वेश्चन नहीं आता। ये हिस्ट्री है, ये सारा का सारा पार्ट, ये यहां तक का जो भी पार्ट है ना, ये यहां तक, ये यहां तक का जो पार्ट है, यहां तक, यहां तक का पार्ट इज हिस्ट्री। ठीक है, नो क्वेश्चंस। कहने को ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन कहने को बहुत अच्छा खासा पार्ट है, लेकिन इसका कुछ आता नहीं है। ओके, तो यहां पर तो ये तो इसके अंदर तो कोई क्वेश्चन नहीं है। फिर यहां पे आ जाती है बात इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री की। इंपॉर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री के अंदर भी यहां तक कुछ नहीं आता। बस हाँ, ये सिस्प्लैटिन ये जो ओ ये किया कर रखा है ना, या टैक्सॉल जो हमारे पास ये वर्ड है, ये वर्ड, ये लेकिन ये वाले वर्ड भी हम देख लेते हैं केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ में। अरे गुदेश वही करवा रहा हूं बेटा, ठीक है। तो ये पार्ट हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है, ये cisplatin and the taxol is the important word. अब यहां पर ये जो मैटर है, ये सारा का सारा Class 11th में हम कर चुके, ये क्लास 9th का पार्ट है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जो पार्ट हमारे पास आ गया है, ठीक है, ये सॉलिड्स की डेफिनेशन आ गई, लिक्विड्स की डेफिनेशन आ गई, ये इंपॉर्टेंट हो सकती है, एक बार पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ नहीं आता, इसमें भी कुछ नहीं आता, ये भी कुछ नहीं आता। क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर में मिक्सचर और प्योर सब्सटेंस, देखो ये भी ना 9th क्लास का टॉपिक है जिसके अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता कि भाई इनमें से कौन सा मिक्सचर है, कौन सा प्योर सब्सटेंस है, कौन सा एलिमेंट है, कौन सा कंपाउंड है, ये क्वेश्चन एज सच नहीं पूछे जाते। ठीक है, कोई कंफ्यूजन यहां पर? ये चीजें यहां पर नहीं पूछी जाती। तो अब यहां पर जब ये देख लेते हैं, now we are going to talk about कि हाँ भाई, किसी ने कुछ पूछना है? अगर किसी ने कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं, ठीक है। Good afternoon. What is formality and normality? बेटा सबसे इंपॉर्टेंट बात है स्नेहल कि आपके कोर्स में फॉर्मेलिटी तो बिल्कुल भी नहीं है। नॉर्मेलिटी का क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन नॉर्मेलिटी के बाद में हम बात कर लेंगे। फॉर्मेलिटी के भी कंफ्यूज मत होना, फॉर्मेलिटी जैसी कोई चीज आपके कोर्स में नहीं है। नॉर्मली जिन लोगों की, जिन सब्सटेंसेस के लिए हम फॉर्मूला यूनिट की बात करते हैं उनके लिए फॉर्मेलिटी बोल दिया जाता है, but actually that is molarity only. ठीक है स्नेहल, बता दिया ना आपको, फॉर्मेलिटी आपके कोर्स में नहीं है। नाउ ठीक है, अब ये मिक्सचर क्या होता है ये हमें पता है। होमोजेनस मिक्सचर क्या होता है, हेट्रोजेनस मिक्सचर क्या होता है। Homogeneous heterogeneous is mainly used in chemical kinetics and catalysis, equilibrium, इनमें हम होमोजेनस हेट्रोजेनस की बात करते हैं। इस चैप्टर के अंदर होमोजेनस और हेट्रोजेनस की बात नहीं, एलिमेंट्स, कंपाउंड्स, मिक्सचर्स, इसके क्वेश्चंस नहीं आते। ठीक है, ये जो यहां तक की पूरा का पूरा कहानी है ना, ये, ये यहां तक की कहानी, ये नाइन्थ क्लास का टॉपिक है। सॉल्यूशन से दो क्वेश्चन आ सकते हैं बेटा मैक्सिमम, उससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते। Is that clear? ठीक है, आ, आपने अभी तक सबने लाइक नहीं किया है, there are only 40 likes जबकि 72 students are watching. Could we have entire students liking it, जिससे कि हम आराम से क्वेश्चन से फोकस कर सके। तो that's what we have as physical properties, chemical properties, इनके बारे में नहीं आता। ठीक है, हाँ, अब यहां से हमारे पास चीजें शुरू हो जाती है। ये जो हमारे पास टेबल है, दिस टेबल इज इंपॉर्टेंट। वैसे तो बहुत इजी टेबल है, आई बिलीव ये Physics में भी आप कर चुके हैं, Chemistry में भी आप कर चुके हैं। यहां पर हमारे पास आ जाता है what are the SI units of the various quantities. Clear? There may be a question, but that question is going to be more of Physics. हाँ बेटा, मैं पूरा का पूरा 11th क्लास का फिजिकल कवर करने वाला हूं queen. Is this clear? 11th class का पूरा का पूरा physical chemistry we are going to do. Is this clear? ठीक है, न्यू एनसीईआरटी ओल्ड एनसीईआरटी से चैप्टर्स में डिफरेंस है। हाँ जी, रैशनलाइज वाली एनसीईआरटी आपके कोर्स में नहीं है, आपके कोर्स में पूरी एनसीईआरटी, इसलिए आपको पुरानी एनसीईआरटी से पढ़ना पड़ेगा। नहीं, मैं Aakash के ऑफलाइन में नहीं पढ़ाता हूं। हाँ, fundamental quantities in Physics, okay. तो ये जो आपके पास यूनिट्स हैं ये आपको याद रखने हैं। यानी कि पहली चीज जो आपने याद रखनी है आपके जो कोर्स में पहली चीज आ रही है वो है ये वाली।
ठीक है, this is the very first thing that you are suppose to do. अच्छा, इसके बाद ये हमारे पास ये है, ये डेफिनेशंस नहीं पूछी जाती है, these definitions are not asked. What is the definition of Kelvin, what is the definition of amount of substance, ये आपके 11th क्लास के स्कूल के एग्जामिनेशन पूछे जा सकता है, लेकिन ये एनसी, ये NEET के एग्जामिनेशन में अब तक नहीं आया है। ठीक है, हाँ, इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है, this can be a question कि आखिरकार what is the meaning of ten raised to power 6, 1 ten raised to power 12, ten raised to power 15, 18 क्या हो सकता है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो these are the prefixes that you are understandable to understand. ठीक है, किसी को कोई कंफ्यूजन यहां पर? तो मैं आपको बता रहा हूं कि क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है। 2023 के लिए ओल्ड एनसीईआरटी चलेगी कि न्यू एनसीईआरटी बाय करना पड़ेगी? बेटा ओल्ड एनसीईआरटी चलेगी स्नेहल, ओल्ड एनसीईआरटी 2022 वाली। ठीक है, ओके। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट आ जाता है, वॉल्यूम के यूनिट्स, वॉल्यूम का कन्वर्जन यूनिट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए नहीं, ये अगले चैप्टर्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि स्टेट्स ऑफ मैटर के अंदर यूज हो जाता है, थर्मोडायनेमिक्स में यूज हो जाता है, केमिकल काइनेटिक्स में यूज हो जाता है, कन्वर्जन फैक्टर्स काफी ज्यादा यूज हो जाते हैं। इसी तरीके से वॉल्यूम का कन्वर्जन है, मास का कन्वर्जन है, ये कन्वर्जन फैक्टर आपको यूज करने हैं। ये कोई नहीं पूछता, ये कभी नहीं पूछा गया है, इसलिए इसको दिमाग खराब करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ये वॉल्यूम मेजरिंग डिवाइसेस कभी नहीं पूछे जाते, ये टेम्परेचर डिवाइसेस नहीं यूज किए जाते, लेकिन केल्विन और सेल्सियस का इंटर कन्वर्जन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आई थिंक ये आप सबको आता है, इसमें कोई कंफ्यूजन? 2025 के लिए रैशनलाइज एनसीईआरटी बाय करनी है बेटा, 2025 के लिए जब तक सिलेबस नहीं आ जाता NEET का, तब तक आप कुछ मत नहीं कीजिए, NEET के सिलेबस का इंतजार कीजिए। Is this clear? ठीक है, तो यहां पर हमारे पास ये आ जाता है। तो अब ये डेंसिटी का यूनिट आपको पता है डेंसिटी क्या होती है, यूनिट्स आपको पता होने चाहिए डेंसिटी के कौन से हैं, टेम्परेचर, ठीक है। अब अनसर्टेनिटी इन मेजरमेंट की जब हम बात करते हैं तो scientific notation is important. Scientific notation का क्वेश्चन आ जाता है। Scientific notation is quite easy to understand. सीधा सीधा आपको एक इस तरीके से नोटेशन बनानी है कि डेसिमल के लेफ्ट हैंड साइड पे सिर्फ एक नॉन जीरो डिजिट होना चाहिए, only one non zero digit, zero नहीं, one non zero digit. Is that clear? और बाकी आप 10 के पावर्स में कर देते हैं। तो these are what we call as scientific notation. ठीक है, डिग्री सेल्सियस तो फ़ारेनहाइट नहीं पूछा जाता, ये नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन है, 11th 12th का क्वेश्चन नहीं है। NEET में डिग्री सेल्सियस टू फ़ारेनहाइट का कन्वर्जन नहीं पूछा जाता। वो अलग बात है कि हर टीचर करवाता है, मैंने भी करवाया है, आपको भी आता होगा। देखो भाई, सीधी सी बात है, degree Celsius is equal to degree Fahrenheit minus thirty two, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय फाइव बाय नाइन, तो ये हमारे पास इसका कन्वर्जन फैक्टर आ जाता है। ठीक है, इस बार पेपर का लेवल क्या रहने वाला है? इस बार पेपर का लेवल पिछले साल वाला ही रहने वाला है, 2022 वाला लेवल ही रहने वाला है। Is that clear? <clears throat> तो ये इतनी का- <coughs> देखो इस चैप्टर के अंदर जितना ज्यादा इतनी कहानियां जो लिखी हुई है वो इसलिए लिखी हुई है कि जब टेंथ क्लास से इलेवेंथ क्लास में स्टूडेंट आता है तो उसको कहानियां बताई जाए, ये कोर्स में नहीं है, इतनी कहानियों की जरूरत नहीं है, बस ये है। अब मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन के जो यूनिट्स हैं, ये जो हमारे पास ये फैक्टर्स हैं, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। अब significant figures is an important unit, ये जो पूछा जा सकता है ना, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि what are the number of significant digits in the given quantity, इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है। हाँ अनन्या वर्मा, बायो मेंटी में ही नहीं, आप केमिस्ट्री मेंटी में भी फर्स्ट आए थे ना? नहीं, केमिस्ट्री मेंटी में कौन फर्स्ट आया था? वो तो कल रात को आए थे। हाँ कल ट्वेल्थ की फिजिकल हम कल करने वाले हैं, ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस हम अगले हफ्ते करने वाले हैं। ये हर Saturday संडे को हम इस तरीके का सेशन चलाने वाले हैं जिसके अंदर हम ये सारे के सारी चीजें करने वाले हैं। ओके भाई, यहां पर 82 वॉचिंग है और 62 लाइक्स हैं। Could we get the likes quickly? ठीक है, ओके। तो यहां पर ये, ये हमारे पास जो यूनिट्स के ये जो रूल्स हैं ना, दे आर इंपॉर्टेंट। मेरे साथ साथ पढ़ते चले जा रहे हो और कुछ पूछना है तो पूछते चले जाओ, ठीक है। हाँ बिल्कुल करवाऊंगा ट्वेल्थ की फिजिकल, वो कल होने वाली है। केमिस्ट्री की मेंटी नहीं है आज Mohammad Parvez, there is no Menti today. We are going to take the questions from Google, from exemplar और सारे के सारे क्वेश्चंस समझने वाले हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, और वहां पे मैच द फॉलोइंग हर चैप्टर के 5 चैप्टर हमने करने हैं, ठीक है। हमने करना है स्टेट्स ऑफ मैटर, हमने करना है some basic concepts of chemistry, हमने करना है एटॉमिक स्ट्रक्चर, हमने करना है थर्मोडायनेमिक्स और हमने करना है इक्विलिब्रियम, और हाँ हमने रिडॉक्स भी करना है। रिडॉक्स मैंने मिस कर दिया। 6 चैप्टर हैं Physical Chemistry के 11th क्लास में, तो ये सारे के सारे चैप्टर आज हमें करने हैं एनसीईआरटी से। Is that clear? ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया सिग्निफिकेंट फिगर्स के बारे में। Multiplication and division of significant figures important है, इसके क्वेश्चन आ सकते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, इन दोनों यूनिट्स को मल्टीप्लाई करने के बाद जो प्रोडक्ट होगा उसमें कितने सिग्निफिकेंट डिजिट्स होने वाले हैं, तो that would be the question. Easy सा क्वेश्चन, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं होने वाला, ठीक है। <coughs> आज कोई सेशन रात को 9 बजे नहीं है Mohammad Parvez, there isn't any 9 o'clock session today, ठीक है। और वो 9 ओ क्लॉक वाला सेशन 7 ओ क्लॉक नहीं हो सकता, फिलहाल तो कोई 9 ओ क्लॉक सेशन है ही नहीं, ठीक है, ओके। अच्छा हाँ, ये प्रिसीजन और एक्यूरेसी का क्वेश्चन एज सच एग्जाम में नहीं आया है, तो इसलिए you can even neglect this also. बहुत अगर मैं <coughs> देखना शुरू करता हूं तो हमारे पास इतने कम टॉपिक्स रह जाते हैं सारे के सारे केमिस्ट्री के कि बहुत इजी हो जाती है केमिस्ट्री।
अच्छा, डायमेंशनल एनालिसिस Physics में आपने किया हुआ है, तो ये Physics में ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो मैंने ये टॉपिक ले रखा है, दिस इज, अब आपने यहां पे पढ़ लिया ये, दिस इज रैशनलाइज 23-24 वाला सेशन हमने ले लिया है। तो संडे को एआईटीएस होता है तो क्या किया जाए, संडे को एआईटीएस होता है तो जितने स्टूडेंट संडे को एआईटीएस देने वाले हैं 2 से 5:30, थोड़ा जल्दी शेड्यूल कर लेंगे, देख लेंगे बेटा, कोई बात नहीं, 2 बजे तक आप हमारा सेशन अटेंड कर लीजिएगा, 1:30 बजे तक सेशन अटेंड कर लीजिएगा, क्या दिक्कत है। ट्वेल्थ क्लास की फिजिकल तो जल्दी ही हो जाएगी, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आने वाला है, ध्यान रखना इस बात का, ओके। ये वाला क्वेश्चन भी नहीं आता कन्वर्जन फैक्टर्स का, ये वाला क्वेश्चन भी नहीं आता, ये एग्जाम्पल का क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ, law of conservation of mass nobody asks, law of definite proportions maybe, maybe एक बार एक बार रीड मार लेना, उससे ज्यादा इसके अंदर कोई बहुत लंबा चौड़ा कहानी नहीं है, ठीक है। लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शंस ये थोड़ा सा नाइस है, ये आ जाता है। और इसके अंदर सबसे सिंपल एग्जांपल है नाइट्रोजन ऑक्साइड्स का, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, ये नॉर्मली पूछा जाता है। इज दिस क्लियर? ठीक है, देखो हमने 6 चैप्टर्स करने हैं और हमारे पास हर चैप्टर करने के लिए आधे घंटे से ज्यादा नहीं है। साइंटिस्ट नेम Chemistry में इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है। Chemistry में साइंटिस्ट के नेम पर क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आते, कभी नहीं आए आज तक। इज दिस क्लियर? ठीक है, ओके। <coughs> ठीक है, एवोगैड्रो's लॉ सिंपल सा लॉ है, आई बिलीव अब तक तो आपको याद हो ही गया होगा। NEET में 11 से कितने क्वेश्चन आते हैं? NEET में 11 में से 48% क्वेश्चंस आते हैं और 12 से 52%, यानी कि नियर अबाउट बराबर ही क्वेश्चंस हैं।
एक क्वेश्चन ऊपर नीचे हो जाता है और उससे ज्यादा कुछ नहीं। तो यहाँ पर आपके पास ये है एवोगैड्रोस लॉ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड, uh, डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नहीं पूछा जाता। एटॉमिक मास यूनिट्स आपसे मोलर मास पूछे नहीं जाते कि इसका मोलर मास कितना है, ये छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं। Formula unit mass, average atomic mass, हाँ एवरेज एटॉमिक मास का क्वेश्चन आ सकता है, दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। आप अपनी एनसीईआरटी लेके बैठे हैं ना, कुछ पूछना है तो पूछ लीजिएगा। Is inorganic chemistry hard? Absolutely not. Shashreek Singh, Shashreek बेटा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, बहुत ईजी है। अगर आप हार्ड समझ रहे हैं तो इसका मतलब आपने अभी तक पढ़ी ही नहीं है। ये जो फॉर्मूला मास है ना, इस फॉर्मूला मास से ही लोग फॉर्मेलिटी बना देते हैं, ठीक है। But formality is not standard unit, formality कभी नहीं आता, ठीक है। हाँ आइसोटोप से ही आता है एवरेज एटॉमिक मास। नहीं निखिल, इसमें मेमोरी की भी जरूरत नहीं है, एक बार पढ़ लोगे, क्वेश्चंस कर लोगे तो वो भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। ओके, <coughs> ये इंपॉर्टेंट नहीं है। मोलर मास क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए और ये आपको पता होगा भी। परसेंटेज कॉम्पोजिशन से यू कैन बी आस्क्ड कि परसेंटेज कॉम्पोजिशन से आप एम्पेरिकल फॉर्मूला डिराइव कर लो, ये इंपॉर्टेंट है। How to find the empirical formula, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नीट वाला जी, हम आपको कोई इग्नोर नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैं बहुत तेजी से पढ़ा रहा हूं इसलिए सबके आंसर्स देना मुश्किल हो रहा है। इज दिस क्लियर? हाँ राहम, क्या हुआ, लेट हो गए हो? <coughs> बेटा इससे some basic concepts of chemistry से ही दो क्वेश्चन तो आते ही हैं, तो इसलिए ये एक हायर वेटेज क्वेश्चन हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट पार्ट था, ठीक है। अब ये स्टोइकियोमेट्री और स्टोइकियोमेट्रिक कैलकुलेशंस ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट आता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन से। लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट है फ्रॉम कांस्टेंट प्रोपोर्शन।
ठीक है, no you can not neglect any chapter in chemistry. अगर आप चैप्टर Chemistry में नेग्लेक्ट करने वाले हैं then in that case you might lose simply 10 marks. एक चैप्टर 10 मार्क्स कॉस्ट कर सकता है आपको। ये लिमिटिंग रिएजेंट एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, तो इसको मिस मत कीजिएगा। लैग हो रहा है? लैग कहीं से नहीं हो रहा बेटा, मेरे पास तो कोई लैग नहीं हो रहा, मेरे पास तो इमीडिएटली सब कुछ चल रहा है। अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक करो, यहां पे परफेक्टली फाइन चल रहा है। <coughs> मुझे पता है बिल्कुल क्लियर है। तो जिन्होंने कहा था कि लैग हो रहा है, मैं उनको कह रहा हूं कि लैग करने की को-, लैग कोई भी जरूरत नहीं है किसी भी लैग बोलने की, एब्सोल्युटली क्लियर चल रहा है। ठीक है, we have got 81 likes, isn't it? 100 likes कर दो फटाफट, 82 लाइक्स हो गए। Let's have the 100 likes quickly. ठीक है, ये लिमिटिंग रिएजेंट है and now we can have the reactions and solutions. ये इंपॉर्टेंट पार्ट है जहां पे हम कंसंट्रेशन यूनिट्स की बात करेंगे, molarity, molality, mole fraction, normality. Normality as such course में नहीं है, but you need to understand कि नॉर्मेलिटी होता क्या है। नॉर्मेलिटी के अंदर एक हमारे पास एक फैक्टर आ जाता है और ये फैक्टर हर रिएक्शन के साथ बदलता चला जाता है। नॉर्मेलिटी एनसीईआरटी में इसीलिए नहीं है क्योंकि normality changes with the reaction. हाँ बेटा आदित्य, एक क्वेश्चन तो रिडॉक्स से आएगा ही आएगा। जेईई मेन के पेपर में आयनिक का सम बहुत मुश्किल था, नहीं Chemistry का मुश्किल आयनिक का जो आएगा तो एनसीईआरटी का कोई टफ क्वेश्चन जो सॉल्व क्वेश्चन है वो एज इट इज आ सकता है। आई थिंक इक्वेशन बैलेंस करना आपको आता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में डायरेक्टली आ सकते हैं। ये लिमिटिंग रिएजेंट का क्वेश्चन है। आई थिंक आपको याद है ना लिमिटिंग रिएजेंट कैसे निकालना है। लिमिटिंग रिएजेंट निकालने का सीधा सीधा तरीका है moles of each component divided by the stoichiometric coefficient. ठीक है, जिसका फैक्टर सबसे छोटा है वो लिमिटिंग रिएजेंट है। लिमिटिंग रिएजेंट क्या है? Moles divided by stoichiometric coefficient. ठीक है, मिनिमम इज लिमिटिंग रिएजेंट। समझ में आ गई बात? ये बात समझ में आ रही है Snehal? Did you get the answer जो आप पूछ रहे हो उसका? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक हूं रहा। ठीक है, नाउ <coughs> ये सभी इंपॉर्टेंट है, concentration units are all important. ठीक है, मास परसेंट का क्वेश्चन भी आ सकता है, मोल फ्रैक्शन का क्वेश्चन भी आ सकता है, मोलैरिटी का क्वेश्चन भी आ सकता है और मोलालिटी का क्वेश्चन भी आ सकता है। और ये जो सॉल्व्ड क्वेश्चंस है ना, ये सॉल्व्ड क्वेश्चंस इनको जरूर करना।
Why people अनमित्रा, क्योंकि लोग मेहनत नहीं करना चाहते। उनको ऐसे ही लगता है कि उनको एक कैप्सूल खिला दिया जाए और बस कैप्सूल खा के उनका सारा का सारा काम निपट जाए। मेहनत नहीं करना चाहते, ओके, इसलिए फेल करते हैं। They fail to answer the simple questions as well, ठीक है ना। ये वाले जो क्वेश्चंस हैं ये इंपॉर्टेंट है। All solved questions are important, all solved numericals are important, ठीक है। नहीं बेटा, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक किसी भी तरह की केमिस्ट्री हार्ड नहीं है। केमिस्ट्री बहुत इजी टॉपिक है, बहुत आसानी से हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, okay. <coughs> So that were the topics of chemistry, ठीक है, some basic concepts of chemistry. किसी ने कुछ पूछना है यहां पर? Anyone has to ask anything? Absolutely clear? तो चलिए अब चलते हैं जरा नेक्स्ट चैप्टर पर। और नेक्स्ट चैप्टर की अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट चैप्टर एक बहुत लंबा चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है केमिस्ट्री का, and that chapter is called structure of atom. बेटा मोलालिटी के सारे के सारे क्वेश्चंस, मोलालिटी मोलालिटी के सारे क्वेश्चंस हम करने वाले हैं नेक्स्ट सेशन में, जो कि शाम को होने वाला है। तो क्वेश्चंस के लिए आप शाम का इंतजार कीजिए और इस समय आप ये सारे के सारे कंसेप्ट्स रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। इस चैप्टर के जो सॉल्व क्वेश्चन है वो तो करेंगे। अब स्ट्रक्चर ऑफ एटम के अंदर अगर हम बात करते हैं तो ये पूरा का पूरा पार्ट यहां तक अगर हम बात करें तो यहां तक ये बेकार है, ठीक है। सर टॉटोमेरिज्म का कंसेप्ट करना होगा क्या? एनसीईआरटी में अच्छे से नहीं दिया? नहीं दिया तो नहीं होगा बेटा, टॉटोमेरिज्म के ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, जो एनसीईआरटी में दिया है वही आएगा। Is this clear? ठीक है, यहां तक आपको नहीं करना है, ये फालतू की बातें नहीं सुननी। कैथोड रे डिस्चार्ज ट्यूब की होती है, 1850 में क्या हुआ, नहीं, ठीक है। लेकिन हाँ ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर से, रिजल्ट के अंदर से कोई क्वेश्चन बना दिया जाता है। ये कह दिया जाता है कि बताओ कैथोड रेज के लिए क्या ट्रू है, कैथोड रेज के लिए क्या फॉल्स है। सीधा सीधा क्वेश्चन आ सकता है, रीजन असर्शन क्वेश्चन भी बन सकता है इसके लिए। और यहां पर बहुत आराम से स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चंस बन जाते हैं, ट्रू फॉल्स क्वेश्चन बन जाते हैं।
बेटा मॉक में एनसीईआरटी के बाहर के क्वेश्चन इसलिए आते हैं क्योंकि वो ये दिखाना चाहते हैं कि हम बहुत अच्छा मॉक पेपर बना रहे हैं, हम ओरिजिनल मॉक पेपर बना रहे हैं, लेकिन आपका NEET का पेपर एनसीईआरटी के बाहर नहीं आएगा। ठीक है, तो ये जो प्रॉपर्टीज हैं दे आर इंपॉर्टेंट। ठीक है, और इसमें प्रॉपर्टी में कोई लंबी बात नहीं है, अभी आप मेरे साथ साथ बैठ के पढ़ लोगे तो ही समझ में आ जाएगा और याद हो जाएगा। इज दिस क्लियर? ठीक है, <coughs> कोई कंफ्यूजन? ठीक है, we have got 88 likes, could we make it 100? Inorganic theory MTG finger tip से पढ़ेंगे तो एनसीईआरटी भी कवर हो जाएगा। बेटा मुझे नहीं पता, एनसीईआरटी से कवर, एनसीईआरटी कवर करना तो एनसीईआरटी से ही कवर क्यों नहीं करते? अजीब बात करते हो आप। आप कहते हो कि सर अगर मैं गुलाब जामुन खाऊंगा तो रसगुल्ले खाने का मजा आएगा। अबे रसगुल्ले खाने का मजा लेना है तो रसगुल्ले खा लो ना, गुलाब जामुन क्यों खा रहे हो? अजीब बात करते हो। अगर तुम्हें एनसीईआरटी ही कंप्लीट करनी है तो एनसीईआरटी से कर लो। हाँ बिल्कुल 180 आ जाएगा एनसीईआरटी से, क्यों नहीं आएगा भाई? हमने 2022 का पेपर भी एनालाइज किया है, तो 2022 का पेपर जो पूरा का पूरा था वो सारा एनसीईआरटी से ही तो था। ठीक है, अच्छा ये जो वैल्यू है ना चार्ज टू मास रेशियो की, नहीं पूछी जाती, थोड़ा सा एक अंदाजा रख लो तो अच्छा रहेगा। एजीम्यूथल और मैग्नेटिक और स्पिन क्वांटम नंबर का कंसेप्ट बता दीजिएगा। बिल्कुल बताएंगे, अभी आ-, आने दो। ठीक है, चांगदेव बेटा आपने कुछ पूछना है? ठीक है, ओके देन बेटा हम एनसीईआरटी तो पढ़ा रहे हैं। aakash के मॉड्यूल में लेवल 2 में एनसीईआरटी से बहुत ऊपर का लेवल रहता है, ऑलमोस्ट जेईई मेंस। क्या लेवल 2 सॉल्व करना चाहिए? Please suggest sir. Aditya Panjiyar, पहले आप ये बताइए कि आप एनसीईआरटी कंप्लीट कर चुके हैं क्या? एनसीईआरटी की एक एक लाइन आपको याद हो गई है? अगर हो गई है तो फिर आप जिस मर्जी लेवल का सॉल्व कर सकते हैं, अगर नहीं हुई तो पहले एनसीईआरटी खत्म कीजिए। ठीक है, अब R A Millikan experiment, charge on the electron. अच्छा इसके ऊपर न्यूमेरिकल बन जाते हैं कि आपको एक वैल्यू दे दी जाती है, चार वैल्यूज दे दी जाती है कि in Millikan experiment these values were observed, what is the fundamental charge? That fundamental charge is simply the highest common factor of those numbers.
तो this is highest common factor. I think 11th आपको इतना तो पढ़ने में आता है ना कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैसे निकाला जा सकता है मैथमेटिक्स में, वो इंपॉर्टेंट आ जाता है। ठीक है, क्लियर। अब ये चीजें, ये इंपॉर्टेंट है। Deviation of the particles from their path in the presence of electrical और मैग्नेटिक फील्ड डिपेंड्स अपॉन, इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनाया जा सकता है, या फिर it does not depend on और इट डिपेंड्स अपॉन, ये बनाया जा सकता है। ये पार्ट पे क्वेश्चन बन सकता है, इसे पढ़ लो। समझ आ गई बात? ठीक है, ओके। <coughs> ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सवाल आ जाएगा, how are cathode rays and anode rays different from each other? This question can be asked. कोई कंफ्यूजन करेंगे बेटा? कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जब करेंगे तब हम इसको एक्सप्लेन कर लेंगे। ठीक है, ये ध्यान रखना। ठीक है, अच्छा ये आ सकता है, how were neutrons obtained. एक लेक्चर फॉर्मूला पे ये सारा का सारा लेक्चर इसी पे चल रहा है। अच्छा, एटॉमिक मॉडल्स के अंदर हमारे पास ये रही, what were the factors required, ये जो चीजें ना, ये इन पे क्वेश्चन बना देते हैं, थियोरेटिकल क्वेश्चन इन पे बना देते हैं, और ये दिक्कत आ जाती है कि आखिरकार कौन से मॉडल में क्या कहा गया था, क्या नहीं कहा गया था। Is this clear? ठीक है, वी हैव गॉट 96 लाइक्स, 4 लाइक्स और चाहिए ये। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट छोटी छोटी ये जो पॉइंट्स है ना, ये जो बुलेट पॉइंट्स हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन बना देते हैं, और ये क्वेश्चन डिफिकल्ट हो जाते हैं क्योंकि अगर किसी ने चैप्टर को डिटेल में नहीं पढ़ा तो वो ये क्वेश्चन गलत कर देगा, और फिर वही बात हो जाएगी एनसीईआरटी से तो पूछा ही है।
यहां पर कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि भाई डाल्टन के मॉडल में क्या था, रदरफोर्ड के मॉडल में क्या था, जे जे थॉम्सन के मॉडल में क्या था, ये हमारा श्रोडिंगर के मॉडल में क्या है, कहां पे कहां ये डिफर करते हैं, ये क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो ये चीजें याद करना जरूरी हो जाता है। और इन चीजों की खास बात यह कि एक बार पढ़ के ही याद हो जाता है, सब में डिफरेंशिएशन पता कर लो, दैट वुड बी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो आज आप ये करते जा रहे हैं ना मेरे साथ, किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो पूछते चले जाना, ठीक है ना, बिल्कुल बढ़िया। ओके क्लियर। एनसीईआरटी अपने सामने जरूर रखी हुई है ना आपने, एनसीईआरटी होनी चाहिए आपके पास अभी, और साथ में कॉपी पेन सब कुछ होना चाहिए। पेंसिल से एनसीईआरटी में मार्क करते चले जाओ। आप Thomson's model, plum pudding model, raisin model, watermelon model, जो मर्जी बोल दीजिए, इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्या है ये देखो, ये important. Although this model was able to explain the overall neutrality of the atom but was not consistent with the results of later experiments. ठीक है, अब ये एक इंपॉर्टेंट फीचर है। गलत चीजें पूछ लेंगे एग्जाम के अंदर। According to Thomson's model which one is true, वहां पे ये कह देंगे the mass is concentrated in the centre of the atom, ये गलत है अकॉर्डिंग टू थॉमसन्स मॉडल। वैसे ये सही है लेकिन थॉमसन मॉडल के हिसाब से गलत हो जाएगा। तो प्लीज पेपर में क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लेना किस मॉडल के हिसाब से दिया जा रहा है। They might not be asking what is true, they might be asking what is true according to Thomson's model. ठीक है जी। अब एक बात का ध्यान रखना, थॉमसन को नोबेल प्राइज उसके एटॉमिक मॉडल के लिए नहीं मिला था, for his theoretical and experimental evidence investigations on the conduction of electricity by the gases, इसके लिए नोबेल प्राइज मिला था। ठीक है सर, इफेक्ट है NEET में, किसका इफेक्ट है? अनुमित्रा सर, कोऑर्डिनेशन Chemistry में मेटल कार्बोनाइल के structure, bridge bond, terminal bonds please. हाँ तो वो कर लेंगे। और किसका इफेक्ट बता रहे हो आप? नहीं, हु डिस्कवर्ड कैथोड रेज, ये साइंटिस्ट का नाम एनसी हमारे Chemistry में नहीं आता है, तो इसलिए ये याद करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, और <coughs> ये जो है ना kind of rays, alpha beta and gamma rays कौन सी होती हैं, इसका सवाल पूछा जा सकता है। ओके, नहीं आ सकते अक्षय ठाकुर नोबेल प्राइज पे। Chemistry में क्वेश्चंस नहीं आते यार, Biology में भले ही आते हो लेकिन Chemistry में नोबेल प्राइज के ऊपर नहीं। तो मार्क्स इंक्रीज नहीं हो रहा तो कॉस्ट चेक करो क्यों नहीं हो रहा बेटा, कहां पे मिस कर रहे हो, क्या चीज आप नहीं कर पा रहे हो, उसके हिसाब से देखो। ठीक है, अच्छा, Rutherford's nuclear model of atom, ये ऑब्जर्वेशंस इंपॉर्टेंट है।
ठीक है, दीज ऑब्जर्वेशंस आर इंपॉर्टेंट, ठीक है। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर भी वैसे ही क्वेश्चन बन जाएंगे, ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनने वाले हैं। इस बार का पेपर बहुत ज्यादा थ्योरी बेस्ड होने वाला है, न्यूमेरिकल्स कम होने वाले हैं। अच्छा, स्टेरिक इनहिबिशन, रेजोनेंस इफेक्ट, वो इजी है, वो जब हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री करेंगे तो उसके हिसाब से कर लेंगे, ठीक है। <coughs> ये ध्यान रखो, इस पे क्वेश्चन आ जाएगा, what is true according to Rutherford's model. अब देख रहे हो, एक बार इस चैप्टर को आराम से पढ़ लो notes बनाकर, और ये चैप्टर बहुत ईजी हो जाएगा। आइसोबार्स एंड आइसोटोप्स का डेफिनेशन तो आपको आती है, इसमें तो कोई कंफ्यूजन है ही नहीं। आइसोटोप्स क्या हो सकते हैं और आइसोटोप्स आइसोबार्स के बारे में हमने फर्स्ट चैप्टर में भी कर लिया है, ठीक है। ये एक बात ध्यान रखना, ये चीज, ये जो इटैलिक्स में लिखा हुआ है ना, इसी पे क्वेश्चन बन जाएंगे। These are the important things. Nucleons क्या होते हैं, एटॉमिक मास क्या होता है, छोटे छोटे से चैप्टर्स पार्ट्स हैं, ठीक है। अब ये एक क्वेश्चन है, calculate number of protons, neutrons and electrons. बहुत ही फालतू का क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। और एग्जामिनर का अगर मूड हुआ कि हर बच्चा अच्छा करे क्वेश्चन, भाई देखो एक सीधी सी बात यह है कि हर किसी को अच्छे मार्क्स चाहिए NEET के अंदर, NEET का पेपर इजी आता है, तो इस वजह से ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। सीधा सीधा न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन पूछ लेंगे, लेकिन वो ब्रोमीन में नहीं पूछेंगे, वो पूछेंगे number of electrons, protons and neutron in S two minus, या फिर कह देंगे सी एल माइनस में कितने इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन्स हैं, या फिर बोल देंगे एम जी टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है। तो इस तरीके का क्वेश्चन मुश्किल बनाया जा सकता है। थ्योरेटिकल पेपर में क्या लेंदी हो जाएगा, लिखने के लिए थोड़ी ना आएगा, पढ़ना है और मार्क करना है। आप तो ऐसे कह रहे हो थ्योरेटिकल पेपर लेंदी हो जाएगा, पेपर बड़ा हो जाएगा, उनके पेपर में छपने में ज्यादा वो पैसे लगेंगे, तो तुम्हें क्या करना उससे, ठीक है। इसीलिए ये क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि ये आयन है, ठीक है। अब drawbacks of Rutherford model not ये इंपॉर्टेंट ज्यादा नहीं है, लेकिन हाँ ये क्या क्या नहीं कर पाया था, क्या ये अकाउंट फॉर नहीं कर पाया था, ठीक है। अब ये भी क्वेश्चन आ सकता है, which are the two main characteristics which led to the development of Bohr's model of atom, तो ये इंपॉर्टेंट आ जाता है। अब यहां पर wave nature of electromagnetic radiation not much important, लाइट के बारे में हमें क्वेश्चन नहीं करनी। ये एक छोटा सा क्वेश्चन ये आ सकता है कि arrange them according to their wavelengths. Sir क्या सच में पेपर थ्योरेटिकल आएगा क्या? तब तो बहुत लेंदी हो जाएगा, ये तो हो गया, हमने बात कर ली। ठीक है, किसी ने और कुछ पूछना है? We have got 104 likes and 55 watching, great. चलो आज का ये वाला सेशन तो ठीक हो गया, बट लेट्स सी शाम वाले सेशन में क्या होने वाला है। शाम वाले सेशन में जरूर आ जाइएगा, जिससे कि हम आपको सारे के सारी चीजें सही से बता सकें। ठीक है, कल हम करने वाले हैं physical chemistry of 12th class. आज हम कर रहे हैं physical chemistry of 11th class. NCERT खोल के रखना, एनसीईआरटी में पढ़ते रहना और साथ साथ सब कुछ करते रहना, बहुत जल्दी हो जाएगा, बहुत सिंपल सी बातें हैं। और थ्योरेटिकल पार्ट बहुत सारा आने वाला है केमिस्ट्री में। शाम को, शाम को 6 बजे हमारा है, शाम को 6 बजे ही है ना? हाँ। The next session is in the evening at 6 o'clock. हाँ, शाम को 6 बजे। ठीक है बेटा, 2025 के लिए सिलेबस कब तक अपडेट होगा उससे तुम्हें क्या करना, तुम अपना पढ़ाई करो ना। अगर कोई चैप्टर एक्स्ट्रा होगा नीट के अंदर तो वो हम करवा देंगे, वो हम पे छोड़ो, अपने आप पे अपनी दिमाग टेंशन मत लो। 2024 वाले स्टूडेंट्स ये वाले सेशंस फॉलो मत करो, ये वाले सेशंस बहुत फास्ट है। ये 2023 के लिए जिनका कोर्स कंप्लीट हो चुका है उनके लिए है, कि जिससे कि वो कहीं छोटे-छोटे पॉइंट्स कई बार मिस हो जाते हैं ना। आपने पूरा सिलेबस तो कर लिया, लेकिन कोई इंट्रिकेट पॉइंट कहीं पे छोटा हुआ इनसिग्निफिकेंट पॉइंट है जिससे क्वेश्चन तो बन सकते हैं, लेकिन पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है चैप्टर समझने के लिए। अब जैसे कि अगर कोई ये कहता है कि what was the drawback of Rutherford's model, what was the difference between Rutherford's model and J.J. Thomson's model, या फिर what is the difference between Rutherford's model and Bohr's model, what Rutherford could not explain but Bohr overcame, या फिर Bohr what, what the J.J. Thomson could not explain but Rutherford was able to do, which gives the line spectra of hydrogen. तो ये छोटी-छोटी इंट्रिकेट जो बातें हैं ना, छोटी सी बातें, ये कहीं ना कहीं घुसी रह जाती है, इनकी कोई इतनी सिग्निफिकेंस नहीं है कि चैप्टर समझने के लिए जरूरत हो, तो ये मिस हो जाती है। तो इन बातों को हम इन चैप्टर्स को रिवाइज करते हुए पकड़ रहे हैं, ठीक है। और हो सकता है अगर इनमें से ये, अगर मान लो आज का पूरा दिन लगा के आपको एक क्वेश्चन भी मिल गया, एक क्वेश्चन भी मिल गया, तो ये सिग्निफिकेंट है भाई। एक दिन एक क्वेश्चन, ग्रेट इन्वेस्टमेंट।
ठीक है, रदरफोर्ड और थॉम्सन में, रदरफोर्ड और थॉम्सन में यह बात है कि थॉम्सन ने कहा था कि mass is distributed throughout the atom, Rutherford ने कहा था कि it is centred in one point. ये फर्क है दोनों में। <coughs> ठीक है, न्यूमेरिकल्स का बहुत कम वेटेज होता है। ठीक है, अब ऑब्वियसली तुम्हें समझ में आना चाहिए कि तीन घंटे के अंदर छह चैप्टर पढ़ाए नहीं जा सकते। ठीक है, अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये Physics और Chemistry दोनों का है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है एज इट इज ये। और ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आएंगे ना तो इनके कैलकुलेशंस बहुत लंबे हैं, लेकिन ये फिर भी एग्जाम में इसलिए आ सकते हैं क्योंकि एनसीईआरटी में ये सॉल्व्ड हैं। तो इनके आंसर्स याद कर लो, चाहे क्वेश्चन तुम्हें समझ में आए या ना आए। ठीक है, मोहम्मद परवेज कह रहे हैं कि सर ये क्वेश्चन NEET में तीन बार आया है, तो देखो अब फिर से आ सकता है। ठीक है, ओके। <coughs> ये आ जाएगा observations which could not be explained with the help of even the electromagnetic theory of 19th century. Classical physics explain नहीं हुआ। अब ये वाले जो क्वेश्चन है ना कि क्लासिकल थ्योरी क्या एक्सप्लेन नहीं कर सकती, ये फालतू के क्वेश्चन है। लेकिन फिर से वही बात है ना कि NEET के एग्जामिनेशन में जब सवाल पूछने पे आएंगे तो एनसीईआरटी में से कुछ भी पूछ सकते हैं। तो ये थोड़ा सा चार पॉइंट्स हैं कि which of these could not be explained या which of these could be explained. ठीक है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बन सकता है। डेटा चेंज नहीं करेंगे मोहम्मद परवेज, डेटा चेंज नहीं करेंगे न्यूमेरिकल में, एज इट इज ठोक देंगे। हर NEET के एग्जामिनेशन में एनसीईआरटी के Physical Chemistry के सॉल्व एग्जांपल में से एक एग्जांपल एज इट इज आता है, चाहे वो 2022 का पेपर हो, चाहे 2021 का हो, चाहे 2020 का हो, as it is without any change in the data. और डेटा चेंज करके दो क्वेश्चन और आते हैं। सारे के सारे न्यूमेरिकल एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल्स होते हैं, सॉल्व न्यूमेरिकल्स होते हैं जिसमें डेटा चेंज कर दिया जाता है, और एक में बिना डेटा चेंज किए एज इट इज लगा दिया जाता है। एक क्वेश्चन जरूर आता है। ठीक है, तो एनसीईआरटी के सॉल्व्ड क्वेश्चन जरूर कर लेना बेटा। हमें इस समय ये नहीं देखना कि Chemistry हमें कितनी आती है, हमारी तैयारी कितनी है, हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते, हमें मार्क्स से मतलब है। ठीक है, तो न्यूमेरिकल जितने भी एनसीईआरटी के सॉल्व न्यूमेरिकल है उनमें से एक एज इट इज आने वाला है, और बाकी सारे के सारे जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं वो उन न्यूमेरिकल्स पे बेस्ड आने वाले हैं जिसमें कुछ डेटा चेंज हो सकता है। ठीक है, तो पांच में से एक एज इट इज एनसीईआरटी का है सॉल्व, और चार वो हैं जो उन सॉल्व में से एक पे बेस्ड है।
Is this clear? ठीक है, लाइक जरूर कर देना अगर किसी ने नहीं किया तो। ठीक है, अभी जो ब्लैक बॉडी रेडिएशन है ना, एनसीईआरटी में ब्लैक बॉडी रेडिएशन तो दे रखा है, लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन एज सच NEET में नहीं आया हुआ, बल्कि I believe NEET considers black body radiation quite difficult to be understood by the student, इसीलिए NEET में उसका क्वेश्चन नॉर्मली अभी तक तो नहीं दिखाई देता। हाँ, वो Physics में आ जाता है, ठीक है, Chemistry में वो नहीं पूछते इसलिए, बट मूड की बात है, तो अगर आपने Physics में कर लिया तो फिर Chemistry में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, हो जाएगा। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की जब हम बात करते हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर यहां पर भी वही आ जाता है कि what are the characteristic of photo electric effect, जैसे कि ये है। अच्छा, एनसीईआरटी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज करती है, एनसीईआरटी हर कंट्रोवर्शियल टॉपिक से दूर रहती है। अब जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है कि number of electrons ejected is proportional to the intensity और ब्राइटनेस ऑफ लाइट, कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि it is not proportional to the frequency. ठीक है, ये तो ये लिखा हुआ है kinetic energy of these electrons increase with the increase in frequency of the light used, लेकिन ये नहीं लिखा हुआ कि number of electrons remains constant. समझे? तो ध्यान से रखना इस बात को, कहीं पर भी एनसीईआरटी ने कंट्रोवर्सी को कहीं पर भी क्लियर नहीं किया, कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट नहीं दी है, तो इसलिए एग्जामिनेशन में भी वो कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट नहीं आ सकती, तो इसलिए ज्यादा दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना। ठीक है, एनसीईआरटी में जो स्टेटमेंट लिखी है चाहे वो गलत हो, मुझे बहुत सारी स्टेटमेंट पता है जो एनसीईआरटी में गलत है, लेकिन फिर भी आपको उन्हें सही मानते हुए आंसर देना है। ठीक है, ग्राफ फिगर 2.8 आ सकता है, 2.8 फिगर, हाँ आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। और ये वाला ग्राफ जो है ना, इन्होंने <coughs> ब्लैक बॉडी का ग्राफ गलत बना रखा है, अच्छे वाला ग्राफ इन्होंने इस एनसीईआरटी में से उड़ा दिया है। बड़ा सा ग्राफ था उसमें एनसीईआरटी में, पुरानी एनसीईआरटी में हुआ करता था, उड़ा दिया, पता नहीं क्या करते हैं ये। ठीक है, ये वाले जो क्वेश्चन है ना, ये वाले, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। ठीक है, ये न्यूमेरिकल्स हैं, ये न्यूमेरिकल्स हैं। इन न्यूमेरिकल में अगर एग्जामिनेशन में सॉल्व करना पड़ गया तो ये बहुत ज्यादा टाइम ले लेंगे, बहुत ज्यादा टाइम ले लेंगे, लेकिन अगर आपने पहले से किया हुआ है तो आप सीधा सीधा इसका आंसर मार्क कर दोगे।
बेटा एनसीईआरटी ने सिवाय डी ब्लॉक और कोऑर्डिनेशन के बाकी सारी एनसीईआरटी ये इनऑर्गेनिक हटा दी। पता है क्यों हटाई है? उसमें लिखा क्या गया रैशनलाइजेशन के पीछे reason, it is considered that the student will be able to do it on their own. तो इसका मतलब ये है कि एनसीईआरटी से हटा दिया है बट सिलेबस से नहीं हटाया है। ये और ज्यादा कंफ्यूज करने वाले हैं। पहले तो कहते हैं कि कोचिंग इंडस्ट्री को बंद करेंगे और फिर कोचिंग इंडस्ट्री के लिए सब कुछ खोल देते हैं कि हम एनसीईआरटी में से हटा देंगे, कोचिंग वाले तो करा ही देते हैं, तो फिर ठीक है स्टूडेंट कोचिंग पे डिपेंडेंट हो गया, क्योंकि जो एनसीईआरटी में से हट गया है वो बोर्ड्स में तो आएगा नहीं और स्कूल में होगा नहीं। अजीब सी बात करते हैं, खुद ही अपने आप को कॉन्ट्राडिक्ट करते रहते हैं। और फिर वही बात है ना, स्टूडेंट को ये कह दिया आपसे कि आप अपने सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, तो भाई ठीक है, जिसने जो पढ़ना वो कहीं से भी पढ़ लेगा, कोचिंग की बल्ले बल्ले। ओके, अच्छा, evidence for the quantized electronic level, ये कॉन्टिन्यूअस स्पेक्ट्रम, लाइन स्पेक्ट्रा कौन सा है, स्पेक्ट्रोस्कोपी, इसके बारे में जो थ्योरेटिकल है ना ये नहीं आता, ठीक है। लाइन स्पेक्ट्रा ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार रीड जरूर कर लेना, कहीं बीच में से कोई लाइन आ जाए। हाँ, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, this is what we have as the Rydberg's formula, there is what we have as Balmer series, Rydberg constant. Rydberg constant की वैल्यू नहीं पूछी जाती, ये नहीं कहा जाता which of these is the value of the Rydberg constant, ये सवाल नहीं आता। 2024 के लिए जेई का मैं कुछ नहीं कह सकता बेटा, जेई का सिलेबस चेंज नहीं हुआ है। न्यूक्लियर न्यूक्लियर Chemistry NEET के उसके एनसीईआरटी से हटा दिया गया, लेकिन फिर भी जेई के सिलेबस में न्यूक्लियर Chemistry है। जरा 2025 अभी रुक जाओ, जरा आप 2024 निकलने तो फिर बताएंगे 2025 के लिए, ठीक है। और ये फॉर्मूला ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक बात का ध्यान रखना, N1 corresponds to NF of Bohr's theory, यानी कि कहां आया है electron. N2 corresponds to NI in Bohr's theory, यानी कहां से आया है। Is this clear? 2023 के लिए तो पुरानी एनसीईआरटी से ही पढ़ना है, ठीक है। इस समय सिलेबस में कोई चेंज नहीं हुआ है, फुल सिलेबस आ रहा है, Chemistry के 30 चैप्टर्स आ रहे हैं।
ठीक है, चैप्टर 1 सॉलिड से एक क्वेश्चन तो आना ही है। ठीक है, अच्छा ये ऑर्बिट्स और ऑर्बिटल्स के लिए बिल्कुल क्लियर हो जाना, ऑर्बिट्स और ऑर्बिटल को इंटरचेंज मत कर देना, बहुत गड़बड़ हो जाएगी। Is this clear? ठीक है, 2024 के लिए बेटा आप सफल बैच को ज्वाइन करो। ठीक है, ये एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला आपने Physics में किया ही होगा। बहुत सारी चीजें जो Physics में है वो Chemistry में मोस्टली नहीं पूछी जाती। ठीक है, ये आपकी बोहर्स इक्वेशन है। अच्छा एक बात का ध्यान रखना, h by 2 pi is written as h cross, तो ये सिंबल एज सच एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, लेकिन फिर भी यूज किया जा सकता है। ठीक है, we have got 109 likes, जल्दी जल्दी लाइक को इंक्रीज करते चले जाइए। And we have just finished off 1 hour of our session. ठीक है, चलिए अब ये क्वांटम थ्योरी, क्वांटम नंबर्स, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सी बात हो जाती है। और अगर आपको देखना है क्वांटम नंबर्स की इंपॉर्टेंस क्या है, तो मैंने एक छोटा सा शॉर्ट बना के रखा था, 1 मिनट का short, what are the quantum numbers, what is the importance of quantum numbers, quantum numbers कौन सा क्या करता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीजें ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। What can be predicted from n quantum number, what does L quantum number tell us. ठीक है, अच्छा एक खुराफाती सा क्वेश्चन है, ठीक है, the L quantum number gives the shape and energy of the orbital in hydrogen atom. जल्दी से बताइए कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या false. L quantum number gives the shape and energy of the orbital in hydrogen atom. Is this statement true or false? Janaki Patel एक बार आंसर दे दिया काफी है, बार बार आंसर नहीं देना। अच्छा कोई ये मुझे बताएगा, सबके सब जितने भी लोग हैं सबने फॉल्स बोला है, फॉल्स क्यों? Why is it false? L quantum number, azimuthal quantum number gives the energy and the shape of the orbital in hydrogen atom. तो सही स्टेटमेंट क्या होगी?
जानकी पटेल ने आंसर दिया है कि not energy. You are absolutely right. L quantum number hydrogen atom में एनर्जी नहीं बताता, लेकिन मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में L gives the energy as well. Perfect Varda, यानी कि जितने भी लोग यहां पर हैं सारे के सारे बहुत ही सीरियस लोग हैं जिनको पता है। Great. But this kind of a question can be asked in your <coughs> NEET examination. <coughs> और इसका आंसर एग्जैक्टली एनसीईआरटी में दे रखा है। Is this clear? चलिए, <coughs> ठीक है, ये देखो यहां पर इन्होंने कह रखा है कि वेलोसिटी को कैलकुलेट किया जा सकता है लेकिन कैलकुलेट नहीं किया है। बड़े महान है ये। ठीक है, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही इन्होंने किया था क्या, एक सवाल पूछा था, उसके अंदर वेलोसिटी ऑफ लाइट दी थी, प्लैंक्स कांस्टेंट दिया था, रिडबर्ग और प्लैंक्स कांस्टेंट दिया था, वेलोसिटी ऑफ लाइट दी थी, मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन दिया था, इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट दिया था, पता नहीं क्या क्या देके पूछा गया था what is the radius of the second orbit of hydrogen atom. कुछ भी नहीं करना था उसके अंदर, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन फैक्ट्स बहुत सारे दे दिए गए थे। <clears throat> ठीक है, यहां पर ये ध्यान रखना, this is metre inverse, 1.09677 into ten power seven या फिर 10967 758 मीटर इनवर्स। ठीक है, क्लियर? समझ रहे हो ना ये सारी की सारी चीजें? छोटी छोटी इंफॉर्मेशन मैं आपको देता जा रहा हूं जिसमें क्वेश्चन बन सकता है, जिसके अंदर क्वेश्चन कंफ्यूज कर सकता है। ये क्वेश्चन फ्रैंकली बहुत घिसा पिटा क्वेश्चन है। Why pure alumina cannot be electrolyzed? Because उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है। <clears throat> ठीक है, और ये लिमिटेशंस पे क्वेश्चन बन सकता है। What cannot be predicted from Bohr's theory या Bohr's what could not be able, could not tell. Vijay Lakshmi, I am telling it in English as well as Hindi. I think I told you the question in English only. ठीक है, clear? So what could not be explained by Bohr's theory, ये दोनों चीजें Bohr's theory से एक्सप्लेन नहीं होती।
ठीक है। Vijay Lakshmi, any specific concept you want me to explain in English? If anyone has any kind of doubts, they can simply ask me, I'll explain it. Free क्या कह रहे हैं भाई, कौन सा क्वेश्चन को कह रहे हैं ये? आपका क्वेश्चन क्या है भाई? फ्री स्टाइलर्स टीम, कहाँ है आपका क्वेश्चन? 2024 के लिए, 2024 के लिए अभी नहीं बताया जा सकता बेटा। 2024 के लिए आप हमारा सफल बैच ज्वाइन कर लीजिए। सर Physical Chemistry में एनसीईआरटी कौन कराता है? बेटा मुझे नहीं पता कौन कराता है, मैं तो जरूर कराता हूं क्योंकि पूरा का पूरा Physical Chemistry के सारे के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी से आते हैं। अगर आपको किसी ने ये बता रखा है कि Physical Chemistry के लिए एनसीईआरटी करना जरूरी नहीं है तो आप हमारा पेपर एनालिसिस देख लीजिए 2022 का, 2021 का, 2020 का, एंड यू विल फाइंड कि Physical Chemistry एनसीईआरटी से आती है या नहीं आती। ठीक है, बाकी आपकी मर्जी है। अगर आपको लगता है कि एनसीईआरटी ना करके आपका काम चल जाएगा, योर विश। ठीक है, इस बारे में मैं बहस में नहीं पड़ना चाहता। ठीक है, clear? Vijay Lakshmi, we are doing English as well as Hindi. If you want any explanation, specific explanation which you are not able to understand, just ask it. Okay, I'll tell you it in English as well. But as such, we are talking about NCERT. I hope you have read the NCERT, which is in English. Okay. अब डी ब्रॉगली की जब हम बात करते हैं तो this is the equation that we have. This is an important equation and these are the important question. ये as it is question आ जाएंगे। ठीक है, here you can see that they have talked about the mass of a photon. Actually, mass of the photon is not there. This is apparent mass of the photon. What would be the mass of the particle which has this much velocity and this much energy as or the wavelength as photon? So we can talk about the apparent mass of the photon. Patel Patel नहीं, एनसीईआरटी करके होंगे, PYQ करके नहीं होंगे, because PYQ are dependent on the NCERT of that time. Clear? And it might have something more or less. Is this clear? So we have the Heisenberg's uncertainty principle. ठीक है, ये देखो, और वेलोसिटी, मोमेंटम, पोजीशन।
ये ध्यान रखना, ये तीनों एक्सप्रेशन देखो, ये एक्सप्रेशन भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, which of these expression is not true for Heisenberg uncertainty principle और which of the expression is true for Heisenberg uncertainty principle. Will you give formula sheet? बेटा एनसीईआरटी में सारी की सारी फॉर्मूला शीट आपके पास है। आरुषा क्लियर? ध्येय सिंह, आपको मेरी बात समझ में आ गई ना? 123 लाइक्स हो चुके हैं, could we have some more likes? आज आप पूरी 11th Physical Chemistry कराओगे? जी बिल्कुल, आज हम Physical Chemistry करने वाले हैं, एनसीईआरटी से चेक करने वाले हैं। कल हम करने वाले हैं पूरी 12th क्लास की Physical Chemistry और फिर शाम को उसके सारे के सारे क्वेश्चंस। अगले हफ्ते हम करने वाले हैं पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, शाम को उसके क्वेश्चंस, एंड उसके अगले हफ्ते हम करने वाले हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तीन हफ्ते में पूरी की पूरी केमिस्ट्री हम खत्म करने वाले हैं थ्रू दिस नीट रामबाण। ठीक है, चलो अच्छा, ये इंपॉर्टेंट है। The effect of Heisenberg uncertainty principle is significant only for the motion of microscope. देखो एक चीज होती है इट इज वैलिड और नॉट, और दूसरा it is significant और not. Heisenberg uncertainty principle is valid for all particles, but it is significant only for microscopic particles which have the mass similar to that of electron or lower. Hmm. देखो ना, ये मिलीग्राम क्वांटिटीज भी uncertainties are hardly of any consequence. नहीं मिलेगा आदित्य, बिकॉज विनाइल क्लोराइड इस तरीके से रिएक्ट नहीं करते। अराइल भले ही मिल जाए, विनाइल में गड़बड़ हो जाती है, पॉलीमराइजेशन हो जाएगा विनाइल में, पीवीसी मिल जाएगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड। ठीक है, instead of substitution addition reaction हो जाते हैं। ये भी एक न्यूमेरिकल आ जाता है और ये न्यूमेरिकल भी पूछा जा सकता है, ये न्यूमेरिकल एज इट इज पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। ठीक है, reason for the failure of Bohr's model हमारे सामने है, हमें पता है। And here is the Schrodinger equation. अब श्रोडिंगर इक्वेशन के अंदर ये जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, ये नहीं आता। ठीक है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है।
<coughs> हाँ बेटा, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की एडी, बाकी फॉर्म्स भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछा जाता है which of them is not the representation और हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। ठीक है, ओके। हाँ, कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू दी जाती है अतीका। 580, 590 मार्क्स, पहले ये चेक करो कि आपका 589, 590 मार्क्स क्यों आ रहा है, गड़बड़ कहाँ हो रही है, ठीक है, फिर उसके बाद आगे देखेंगे, ठीक है। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट बात है और ये रहा इसका सम अप, ठीक है। अच्छा, एनसीईआरटी ने एस क्वांटम नंबर नहीं बोला, एनसीईआरटी ने एमएस बोला है, तो you also better use MS quantum number. MS refers to the orientation of the spin of the electron, what exactly it mean. अब ये देखो, ये सिंपल सा क्वेश्चन आ गया। अच्छा, ये जो ग्राफ्स है ना, ये ध्यान रखना, ये ग्राफ इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। ये ऑर्बिटल वेव फंक्शन है। Then we are going to talk about the square, ये स्क्वायर्स का फंक्शन है, and then we have the probability function. मैं बिल्कुल बढ़िया हूँ सर, जीते रहो। किसी को कोई कंफ्यूजन? बोलो, कुछ पूछना है? क्लियर है? चलो बढ़िया है, ओके। अच्छा, ये शेप्स ऑफ द ऑर्बिटल है ना, ये बाउंड्री सरफेस डायग्राम, ये देखो यहाँ पे बेटा आपको पढ़ना है एक बार, ठीक है। और ये यहाँ पर डम्बल या डबल डम्बल शेप जो है, ये हमारे पास शेप्स ऑफ द ऑर्बिटल्स आ जाती हैं, ठीक है। ये नोड्स, ठीक है, एंगुलर नोड्स का फॉर्मूला है हमारे पास, एल के बराबर है। ये देखो, ये रहा, ये दो फॉर्मूले हैं, ये फॉर्मूले याद रखना, इनको अप्लाई कर देना अगर एग्जामिनेशन में पूछा जाए। ये देखो डीजनरेट वर्ड, ठीक है, एक्साइटेड स्टेट क्या होती है, ग्राउंड स्टेट क्या होती है। Ground state is the lowest energy state of any system, that is what we call as the ground state. यानी कि ये वो स्टेट है जहां पे अगर सिस्टम को छोड़ दिया जाए तो वो कहां कौन सी स्टेट में आके रुकेगा, that is what we call as the ground state. ठीक है, <clears throat> ये देखो शील्डिंग की डेफिनेशन यहां पे दे रखी है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज वर्ड यहां पर दे रखा है पीरियोडिक टेबल की जगह। Is this clear? That's what we have as effective nuclear charge. Okay, तो ये हमारे पास एटॉमिक स्ट्रक्चर है, ऑफबाउ प्रिंसिपल्स वगैरह है, पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल है। ये इंपॉर्टेंट, देखो यहाँ पे कोई न्यूमेरिकल पार्ट नहीं है, ये पूरा का पूरा ये थ्योरेटिकल पार्ट है जिसे आप करते चले जाएंगे। ये stability of the extra fills, ये आपको एक बार रीड करना है और रीड करते ही आपको सारी की सारी चीजें एब्सोल्युटली क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, फाइन। अच्छा, ये एक्सचेंज एनर्जी का कंसेप्ट एक बार देख लीजिए। Exchange energy is that more is the number of identical energy states, more is the exchange energy and more stable the system becomes. ठीक है, अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ना, आपको इसमें से क्रोमियम कॉपर को लर्न करना है and do not learn other exception. दूसरे एक्सेप्शंस याद करने की जरूरत नहीं है। Is this clear? No need to learn other exceptions.
तो ये था हमारा एटॉमिक स्ट्रक्चर चैप्टर। किसी ने कुछ पूछना है इसमें? Anyone has to ask anything? हाँ भाई, अगर नहीं पूछना तो अब हमारे पास एक बहुत इजी चैप्टर आ रहा है जिसे हम कहते हैं states of matter. Clear clear? तो चलिए फिर हम स्टेट्स ऑफ मैटर करते हैं। स्टेट्स ऑफ मैटर जिसका मतलब है गैसियस स्टेट। अच्छा, अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, Graham's law of diffusion is not in NCERT. NCERT में ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन नहीं है और पिछले दो साल से ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन का क्वेश्चन भी नहीं आया है। पहले बहुत इंपॉर्टेंट आया करता था, इस बार नहीं आ रहा है। तो अगर ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन आपने कर लिया है बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया तो डरने की बात नहीं है। मैं ये नहीं कहूँगा कि आपने करके गलत किया है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन के बहुत क्वेश्चंस हैं, लेकिन इस साल पिछले साल नहीं है। ठीक है, कोई कंफ्यूजन किसी को? अच्छा, अब ये सारी की सारी कहानियाँ हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि बॉन्डिंग चैप्टर में भी आ जाते हैं। क्लियर? ये हमारे पास आ गया है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इनको जरूर पढ़ना है। हाइड्रोजन बॉन्ड आपने पढ़ना है। ठीक है, ये थर्मल एनर्जी के बारे में थोड़ा सा है, कोई ज्यादा नहीं है। अब इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस वर्सेस, ये कहानी है बड़ी लंबी चौड़ी। आप बॉयल्स रिलेशन ये सारा का सारा कर सकते हो, लेकिन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे पास वो है आइडियल गैस इक्वेशन। और यहाँ पर, यहाँ पर भी क्वेश्चन बन जाता है, जैसे यहाँ पे लिख देंगे टी वन, यहाँ लिख देंगे टी टू, यहाँ लिख देंगे T three, and they will ask the order.
ठीक है कि कौन सा ऑर्डर क्या होगा, किसका टेम्परेचर किस, कहां पे टेम्परेचर ज्यादा होगा, कौन सा टेम्परेचर कम होगा, T one, T two, T three का क्या ऑर्डर हो सकता है। ये सवाल पूछा जाता है, यहां पर भी पूछ लिया जाएगा, ये, ये इंपॉर्टेंट है। और इसको पता करने का बहुत सिंपल सा तरीका है, एट अ गिवन टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर पे किस कौन से वाले ग्राफ में वॉल्यूम सबसे ज्यादा है, जितना ज्यादा टेम्परेचर होगा प्रेशर और वॉल्यूम उतने ही ज्यादा हो जाएंगे। समझ में आ रही है बात? ओके, ये सारे के सारे न्यूमेरिकल्स इंपॉर्टेंट है, एज इट इज पूछे जा सकते हैं। ये प्रेशर एक्सीड्स नहीं था, is lower than 0.2 बार। कोई दिक्कत? <coughs> ठीक है, नहीं मैं तो बस बात सोच रहा था, किसी ने कुछ पूछना है तो पूछ लो, अगर नहीं पूछना तो कोई बात नहीं। 131 लाइक्स हो चुके हैं, जिसने अभी तक लाइक नहीं किया वो लाइक कर दो। जो आपको इक्वेशन यूज करनी है that is P V is equal to N R T, या फिर P one V one by N one T one is equal to P two V two by N two T two is equal to R. कहना है आज पी ब्लॉक, बेटा पी ब्लॉक में पूछ लेना हरजोत, हम पी ब्लॉक इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में करने वाले हैं, आप पूछ लेना पी ब्लॉक का, ठीक है। अभी तो यहां पर फिर से टेम्परेचर का रिलेशन आ जाएगा।
पढ़ते जा रहे हो इसे, इसमें कुछ पूछना है तो पूछ लो। Gay Lussac's law, pressure temperature relationship. अच्छा ये देखो, isochore, which of them is isochore, which of them is isotherm, which of them is isobar. तो हमारे पास आइसोकोर होता है, आइसोथर्म होता है, आइसोबार होता है। आइसोकोर कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए कहा जाता है, आइसोथर्म कांस्टेंट टेम्परेचर के लिए कहा जाता है, और आइसोबार कांस्टेंट प्रेशर के लिए कहा जाता है। अब ये देखो, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। एसटीपी एनसीईआरटी ने बहुत क्लियरली डिफाइन कर दिया है। It is 273.15 kelvin and 1 bar, और यहां पर ये वॉल्यूम आ जाती है। So we are not going to use 22.4, we are going to use 22.7 liters as the volume of 1 mole of the gas. यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन? ये आर्गन बहुत डेविएशन शो कर रहा है यार आइडियल बिहेवियर से। अच्छा अब एक बात देखो, डाइहाइड्रोजन की वॉल्यूम आइडियल गैस से ज्यादा है, बाकी सबकी वॉल्यूम आइडियल गैस से कम है। ये देखो, और ये एसएटीपी भी ध्यान रख लेना। एसएटीपी का मतलब यह है कि हम 298 केल्विन की बात करें इंस्टेड ऑफ 273 केल्विन। तो प्लीज रिमेंबर, एसएटीपी पे अलग वैल्यू हो जाएगी, एसटीपी पे अलग वैल्यू हो जाएगी, पुराना एसटीपी अलग था। कोई कंफ्यूजन किसी को?
बेटा अगर प्रेशर बार में है तो it is 0.08314, अगर प्रेशर पास्कल में है तो and volume is in metre cube तो it is three eight point three one four. Is this clear Patel? Patel ठीक है, ये कंबाइंड गैस लॉ जिसको आपने यूज नहीं करना, आपने सीधा सीधा आइडियल गैस लॉ ही यूज करना है। ये Dalton's law of partial pressure है, देखो Dalton's law of partial pressure है यहां पर, and this is the latest NCERT. अब इसमें देख लेते हैं कि इन्होंने फिर से क्या ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन डाला है या नहीं डाला है। नहीं डाला। ये क्वेश्चन भी आ सकते हैं। अच्छा, इस ग्राफ में एक खास बात देखना, ठीक है, this is number of molecule speed with temperature, ठीक है, and this is with molar mass. दोनों में ही देखना, with increase in temperature, clear, और मोलर मास, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, the C most probable increases, ठीक है, बट नहीं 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 नहीं, molar mass With increase in temperature और डिक्रीज इन मोलर मास, ठीक है, C increases and fraction of molecules having that particular velocity decreases. ये मोलर मास इंक्रीज हुआ, ये मोलर मास डिक्रीज हुआ, ठीक है, तो ये fraction of the molecules having the most probable velocity decrease कर गया, बट एवरेज वेलोसिटी इंक्रीज कर गई। यहां पर भी वही टेम्परेचर के साथ भी ऐसा ही है। हाँ बेटा, मैं ये केमिकल काइनेटिक्स में भी दे रखा। 136 लाइक्स हो गए हैं और 44 वॉचिंग है, बड़ी देर से चिपका हुआ है, क्या बात है, कुछ मिसिंग है क्या? नहीं, 136 लाइक्स ही हैं। ओके, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये ध्यान रखना। ये कई बार पूछ लिया जाता है what is the order of the various velocities, है तो बहुत सिंपल सा, याद रखने वाली चीज है और बड़े आराम से निकल जाएगा, ठीक है। अब ये kinetic molecular theory I think physics में आप काफी ज्यादा डिटेल में करते हो, इसलिए काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस से केमिस्ट्री में ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते। ये दोनों ध्यान रखना, हाइड्रोजन और हीलियम हमेशा आइडियलिटी से पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं, ठीक है। इस पॉइंट पर रियल गैस बिहेव्स एज आइडियल, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद रखनी है। कोई कंफ्यूजन? भाई जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर दो।
ऑफ कोर्स ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, what is A, what is B, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। A is the magnitude of attractive forces between the molecules and B is the excluded volume और द मॉलिक्यूलर वॉल्यूम। ठीक है, आइडियल गैस के लिए कंप्रेसिबिलिटी वैल्यू की Z, Z की वैल्यू 1 है फॉर ऑल कंडीशन, फॉर आइडियल। ठीक है ना। वैसे एक्चुअली Z जो है ना वो PV real upon PV ideal लेकर चलते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन दोनों में ये P है ना, दिस इज कांस्टेंट। ठीक है, इंडियन विनीत कुमार शर्मा कह रहे हैं सर आप बहुत टाइम से नहीं सोए, आप सो जाना। ठीक है, मैं सो जाऊंगा। ठीक है, अच्छा एक बात का ध्यान रखना, लिक्विफिकेशन जो ऑफ गैसेस जो होता है ना, that is possible only if the gases have attractive forces in them. Ideal gas cannot be liquefied because ideal gases do not have any attractive forces between the gas molecules. तो ये ध्यान रखना, it is due to attractive forces. अच्छा एक बड़ी मजेदार सी बात और भी है, टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ लिक्विड्स की विस्कोसिटी कम होती है, सॉलिड्स की विस्कोसिटी कम होती है, गैसेस की विस्कोसिटी बढ़ जाती है। इससे कोई दिक्कत?
अच्छा, ये जो क्रिटिकल टेम्परेचर्स हैं इनकी फॉर्मूला, फॉर्मूला एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, तो एनसीईआरटी में फॉर्मूला अगर एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, फॉर्मूला नहीं दे रखा, लेकिन ये पूछा जा सकता है। बाकी इस ग्राफ के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन नहीं आए हैं कभी। Is this clear? कोई कंफ्यूजन किसी को? We have got 143 likes. Could we get 150 likes quickly? ये सवाल इजी सा है, ये देकर क्रिटिकल टेम्परेचर देखिए पूछा जा सकता है कौन सा सबसे पहले लिक्विफाई होगा, और ये आप आंसर बहुत आराम से दे सकते हो। Is this clear? ये थोड़ा सा लिक्विड स्टेट के बारे में है, लेकिन इसके ज्यादा क्वेश्चंस आते नहीं है। विस्कोसिटी का यूनिट पूछा जा सकता है, but that's more of physics question, less of chemistry question. Coefficient of viscosity, ये हमारे पास यूनिट आ जाता है, dimensions of units of viscosity. ठीक है। हाँ भाई, किसी ने कुछ पूछना है यहाँ पे गैशियस स्टेट के बारे में? 144 लाइक्स हैं हमारे पास, 150 नहीं हुए हैं। And we are going over with the next chapter, that is what we have as a very important, बहुत खतरनाक चैप्टर जिसे हम कहते हैं थर्मोडायनामिक्स। ठीक है, जल्दी से 2 मिनट के लिए पानी पीकर आ जाओ, और पानी लेकर भी आ जाना अपने लिए, जल्दी जल्दी करो।
हेलो स्टूडेंट्स, चलिए शुरू करें आगे हम। नीलमनाथ कह रही हैं कि, अ, अंधभक्त मत बनो ब्रो। अच्छा एक बात बताइए, इसमें अंधभक्त बनने वाली कौन सी बात है? यहाँ पे मेरी कौन भक्ति कर रहा है? <laughs> अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान रहता है तो किस चीज के प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान रहता है जरा बताएँगे? चलो anyway, let's get along with thermodynamics. Thermodynamics एक सिंपल सी बात यह है कि this is a misnomer. Misnomer का मतलब है थर्मोडायनेमिक्स टेल्स अस कि ये कहता है कि the heat is the cause of all the reactions, लेकिन एक्चुअली ऐसा है नहीं, इट इज द एनर्जी, और एनर्जी के अंदर भी हम फ्री एनर्जी की बात कर सकते हैं which is the cause of the reaction. और थर्मोडायनेमिक्स हमें ये बता सकता है कि रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगा under the given set of conditions. Thermodynamics हमें स्पीड ऑफ द रिएक्शन नहीं बता सकता।
अब लोगों को ये लगता है कि Physical Chemistry के अंदर बहुत सारे न्यूमेरिकल और शायद न्यूमेरिकल ही है, लेकिन अभी हमने तीन चैप्टर्स किए हैं। हमने बेसिक कंसेप्ट्स ऑफ Chemistry किया, हमने गैसियस स्टेट किया, हमने जो एटॉमिक स्ट्रक्चर किया, और उसके अंदर आपने रियलाइज किया होगा कि उसमें फिजिक, उसके अंदर न्यूमेरिकल से ज्यादा कहीं ज्यादा थ्योरेटिकल पोर्शन है। So that's what we can see. ठीक है, तो चलिए let's get along with thermodynamics. अब यहां पर जितने ये पार्ट है ना हमारे पास, ये है thermodynamics. What does thermodynamics tell us? ठीक है, this is what we have as uses. अब थर्मोडायनेमिक टर्म्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, system, surrounding, open system, close system. ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा कॉमन से हो गए हैं कि which of them would be a close system, which of them would be an open system, which would be a isolated system, या वे ये इनमें से कौन सा नहीं है। ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आता है तो वो सिर्फ इसलिए आएगा कि स्टूडेंट को पूरे के पूरे मार्क्स मिल सकें। It is only for students getting the marks, nothing more than that. Thermo के न्यूमेरिकल इजी होते हैं क्योंकि न्यूमेरिकल ही कहां होते हैं थर्मो में। हमारे लिए जितने भी अब हम चैप्टर्स की बात कर रहे हैं, चाहे हम Physical Chemistry के चैप्टर्स की ही बात करें, तो we are not actually having too many numericals. Is this clear? अच्छा, यहां पे सिस्टम, ये डेफिनेशन है ओपन सिस्टम क्लोज सिस्टम की, that is not too important और I think it's quite easy to understand as well. Raj देखो, थर्मोडायनेमिक्स के न्यूमेरिकल अगर आप लगा के देखने की बात कर रहे हो, जितने एनसीईआरटी का लेवल है उससे ज्यादा का लेवल NEET में नहीं आ सकता। अगर आप आईआईटी एडवांस की बात करने लगे या फिर किसी ऐसे न्यूमेरिकल बुक की बात करने लगे जिसके कोर्स जो आपके कोर्स में नहीं है, तो obviously thermodynamics becomes the most difficult. In fact फिर तो आपको गैसियस स्टेट के न्यूमेरिकल लगाने में मुश्किल होनी शुरू हो जाएगी। Is that clear? अच्छा, ये जो एडियाबैटिक होता है, स्टेट फंक्शंस कौन से हैं, स्टेट वेरिएबल कौन से होते हैं, यहां पे भी थर्मोडायनेमिक्स के अंदर भी बहुत सारे थ्योरेटिकल कंसेप्ट आ जाते हैं। ठीक है ना, lot many theoretical concept would be there. Okay, हमारे पास 150 लाइक्स तो हो चुके हैं। I think we can go in for 200 likes. Try करोगे?
अच्छा, यहाँ पे थर्मोडायनेमिक्स ना काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग सी हो जाती है, समझ में नहीं आता कहाँ से हम पढ़ें कहाँ से नहीं पढ़ें, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर in trying to tell everything about thermodynamics they have missed everything about thermodynamics. ठीक है, अब यहाँ पर जब हम बात करें स्टेट फंक्शंस कौन-कौन से होते हैं, ये आपको याद रखने हैं स्टेट फंक्शंस। अब heat and work are the path functions, तो ये आप ये याद रख सकते हो। ये पूरा एक्सप्लेनेशंस है, दिस इज नॉट रिक्वायर्ड, ये एग्जाम में नहीं आता, एक्सप्लेनेशन क्या है वो नहीं आता एग्जाम में, आ सकता है बेटा। ठीक है, पाथ फंक्शन कौन सा है, स्टेट फंक्शन कौन सा है। अब यहाँ पर ये देख रहे हो ना, ये when no work is done, no work का मतलब होता है आइसोकोरिक। ठीक है, अब ये देखो, ये convention, heat supplied to the system, heat moved out of the system, work done on the system, work done by the system. तो अकॉर्डिंगली दे से कि Physics में जो कन्वेंशन यूज किए जाते हैं वो गलत है और Chemistry के कन्वेंशन सही है। अब क्या करें, Chemistry वाले Physics के गलत बताएँगे, Physics वाले Chemistry के गलत बताएँगे। हमें तो ये ध्यान रखना है कि Physics talks about the work done on the system, work done by the system, and Chemistry talks about work done on the system. इस वजह से वर्क डन का साइन Physics और Chemistry में ऑपोजिट हो जाता है। ये देखो, अब Physics वाले आईयूपीएसी की क्यों मानेंगे वो अलग बात है। अब ये वाला जो है ना क्वेश्चन, ये जिसमें हम अलग-अलग वॉल्स की बात कर रहे हैं, what is an adiabatic wall, what's a thermally conducting wall, what's a closed system. ठीक है, स्टेट एंड पाथ फंक्शन बता दीजिए। स्टेट फंक्शन के अंदर एक बात ध्यान रखना, हीट और वर्क पाथ फंक्शन है। ठीक है, समथिंग लाइक हीट कैपेसिटी, कहीं पर भी अगर हीट के साथ आ जाए तो वो पाथ फंक्शन हो जाता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंटरनल एनर्जी की और एंथैल्पी की, एंट्रोपी की, गिब्स एनर्जी की, या फिर हम बात करते हैं वॉल्यूम, टेम्परेचर, प्रेशर, जो एक पर्टिकुलर स्टेट से कैलकुलेट किए जा सकते हैं, मेजर किए जा सकते हैं, वो सारे के सारे स्टेट फंक्शन हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा ये mathematical equivalent of the first law of thermodynamics, ये बड़ी हैफजर्ड सा है ये थर्मोडायनेमिक्स।
Is this clear? I believe thermodynamics के लिए मुझे स्पेसिफिकली एक चैप्टर लिखना पड़ जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना लंबा कहाना नहीं है। ये है हमारे पास वर्क का, और ये वाला क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, ये नीट के एग्जाम में एज इट इज ग्राफ आ गया था कि एरिया अंडर द ग्राफ, ये पूछा गया था कि in which case the work done is the maximum. 2022 का ही क्वेश्चन है ये। तो वहां पर क्या था, the maximum area, whichever has the maximum area is going to have the maximum work done. ठीक है, ये इसी बात का 2022 का क्वेश्चन है, तो एनसीईआरटी में से ही उठा के उन्होंने ग्राफ डाल दिया था। अब ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, ये प्रॉब्लम्स हैं, ये छोटे छोटे, इनमें से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। और यहां पर क्या रखा है, यहां पे आइसोथर्मली बोल दिया, ठीक है। अब ये आइसोथर्मली तो बोल दिया, रिवर्सिबल नहीं बोला है, कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर कर दिया, अब ये वैक्यूम में दे दिया, ठीक है, ये फ्री एक्सपेंशन हो गया। अब ये रिवर्सिबल ही है। एक ही क्वेश्चन को तीन कंडीशन में डाल दिया, तीन अलग-अलग आंसर्स आ गए ऑफ द वर्क डन। बेटा निखिल, मैंने पेपर नहीं बनाया तो इसलिए मैं कैसे बता सकता हूं, ठीक है। तो ये तीन अलग-अलग फॉर्मूले हैं और इन तीन पर ही सीधा-सीधा आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये तो आपको पता ही है ना, ये एंथैल्पी वगैरह के बारे में क्या बताया जाए, ये याद रखो। और हाँ, ये वाला जो इक्वेशन है ना, ये केमिकल प्रोसेस के लिए वैलिड है, ठीक है। फिजिकल के लिए P delta V is equal to N R delta T होता है। हाँ तन्मय, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड। डॉक्टर निखिल, मैं इस समय इंपॉर्टेंट ही बता रहा हूं, अनइंपॉर्टेंट तो मैं बता ही नहीं रहा। जो अनइंपॉर्टेंट उसको तो मैं बता रहा हूं कि ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। वैसे एक्चुअली इसको ऐसे रखना चाहिए ब्रैकेट में, वरना ऐसा लगता है जैसे डेल्टा पी के साथ लगा हुआ है। It is delta PV, P constant तो पी को बाहर निकाल दिया तो <coughs> सबसे पहले सारी स्टेट प्रॉपर्टी बता के फिर एक्सटेंसिव और इंटेंसिव बता रहे हैं। ये बहुत गड़बड़ है इसके अंदर, एनसीईआरटी की थर्मोडायनेमिक्स में बहुत ज्यादा गड़बड़ है। अच्छा, heat capacity again is a path function, clear? ध्यान रखना इस बात का, क्योंकि अगर कंडीशन बदल देते हैं तो सेम सब्सटेंस की हीट कैपेसिटी बदल जाती है। कैसे किया गया है, हीट कैसे सप्लाई गई, अंडर कांस्टेंट प्रेशर किया गया, अंडर कांस्टेंट वॉल्यूम किया गया, अंडर कांस्टेंट टेम्परेचर किया गया, तो according to the conditions heat capacity change हो जाती है फॉर द सेम हीट। ठीक है, लॉग की वैल्यू के लिए कोई ट्रिक नहीं है, लॉग की वैल्यू हमें याद भी नहीं करनी। अगर कोई लॉग की वैल्यू की जरूरत होगी तो वो दिया जाएगा। मेंटी, मेंटी तो फ्राइडे को होता है बेटा। ये क्वेश्चन आया था इस बार, सीपी और सीवी का रिलेशन। ठीक है, अच्छा ये बॉम्ब कैलोरीमीटर है। Bomb calorimeter measures delta U, constant volume. Coffee cup calorimeter पहले दिया गया था, इस समय शायद कॉफी कप कैलोरीमीटर इसमें से उड़ा दिया गया है। ये रहा, ये रहा, this is the coffee cup calorimeter. ठीक है, ये कांस्टेंट प्रेशर पर मेजर करता है, ये डेल्टा एच मेजर करता है, एच नहीं डेल्टा एच मेजर करता है। Is this clear? That's what we get here, delta H measurement. Enthalpy change, reaction enthalpy. देखो ये रिएक्शन की एंथैल्पी के अंदर ये ध्यान रखना कि ये फॉर्मेशन एनर्जी है, sum of enthalpies of product, this is enthalpies of product is delta F H, यानी कि this is enthalpy of formation. ठीक है, तो कोई भी अगर हम एंथैल्पी ऑफ द सब्सटेंस की बात करते हैं, that is exactly enthalpy of formation of the substance. तो for the elements in their standard state this delta would be, delta H would be zero. ये समझ में आ गया सबको? I said for all the elements in their respective standard state, this delta is zero. ठीक है, ये जो sum of enthalpies of product और रिएक्टेंट्स दे रखा है ना, एलिमेंट्स के लिए ये value in their standard state zero हो जाती है। ठीक है, और ये बात ध्यान रखना, enthalpy is an extrinsic quantity. तो जब हम स्टैंडर्ड एंथैल्पीज की बात करते हैं तो वहां पे हम क्वांटिटी फिक्स करके उसको इंट्रिंसिक बना देते हैं।
क्लियर? अब ये देखो, यहां पर two O two gaseous, O two gaseous की वहां पर एंथैल्पी चेंज जीरो हो जाएगा। ठीक है, ये यहां पे हमने यहां पे डेल्टा लगा रखा, थीटा लगा रखा, इनफैक्ट डेल्टा नहीं थीटा है, यहाँ पे ये थीटा लगा दिया गया है, नॉट की जगह थीटा लगा दिया है। Standard enthalpy of the reaction ये रहा। In the standard state and the reaction is carried out at 298 Kelvin and 1 bar. और ये प्योर फॉर्म की जब हम बात करते हैं ना, तो अब देखो यहां पे ये it is it's pure form at 1 bar. और इसके अंदर एक और चीज बोल देते हैं, मोस्ट इजीली ऑब्टेन्ड। यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह कि ये नहीं बोल रहे कि ये स्टेबल फॉर्म होना चाहिए। एनसीईआरटी ने ये फिर कंट्रोवर्सी से दूर रहे हैं। The standard form is not the most stable form, it is the most abundant, most easily available pure form. इसीलिए white phosphorus, although it is more reactive as compared to red and black phosphorus, फिर भी white phosphorus is the standard state, क्योंकि जब phosphorus को बनाया जाता है तो प्योरेस्ट फॉर्म में ये white phosphorus में ही बनता है। <coughs> ठीक है, अब एनसीईआरटी ने एक बड़ा प्योर पंगे वाला काम किया है, वो ये कि बहुत सारे फॉर्मूले उन्होंने थ्योरी में नहीं दे रखे, उन्होंने क्वेश्चन में दे रखे हैं। ठीक है, जैसे आइसोथर्मल प्रोसेस के ऊपर जब हमने बात की थी तो आइसोथर्मल प्रोसेस के अंदर, रिवर्सिबल आइसोथर्मल प्रोसेस के अंदर जो एंथैल्पी चेंज, जो वर्क डन होता है, उसका फॉर्मूला सीधा सीधा उन्होंने एक न्यूमेरिकल में दे रखा है। ठीक है, हमारे चैनल पे लोगों की संख्या इतनी कम इसलिए होती है कि हम बहुत सीरियसली पढ़ाते हैं और सीरियसली पढ़ने वालों लोगों की संख्या बहुत कम होती है। ठीक है, जंतु क्या पूछ रहे हो आप मुझसे? जंतु जंगल, ठीक है ना। Okay, we have got 166 likes, that is good. 200 हो जाएगा क्या? चलो, और एक इंपॉर्टेंट बात यह कि हमारे चैनल के ऊपर लोगों की संख्या कम है, लेकिन एवरेज व्यू ड्यूरेशन भी ज्यादा है। यहां पर जो लोग जुड़े हुए हैं वो परमानेंटली जुड़े हुए हैं, भाग नहीं रहे हैं। चलो ठीक है, इस रिएक्शंस के अंदर किसी ने कुछ पूछना है क्या? थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर में से हो सकता है आप में से किसी की कोई ना कोई डाउट हो, अगर कोई डाउट है तो पूछ लीजिए।
तो यहां पर सीधी सी बात यह है कि मैं उन लोगों को इस समय पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं जिन लोगों का कोर्स कंप्लीट हो चुका है, लेकिन कहीं कहीं कोई कोई जिसे कहते हैं ना कि, अम, दरवाजा पूरा बन चुका है, कुंडी लग चुकी है, बस थोड़ा सा तेल डालना बाकी है, तो हम वो तेल डालने का काम कर रहे हैं। प्लीज अंडरस्टैंड, यहां पे पूरा का पूरा चैप्टर नहीं पढ़ाया जा रहा है। Is it okay? We are doing छोटा छोटा, कहीं पे कुछ अगर मिस हो गया वो चीज कर रहे हैं। अगर किसी को लगता है कोई छोटा मोटा कंफ्यूजन है या फिर किसी वजह से फंसे हुए हैं, यार ये नहीं समझ में आ रहा, वो चीज पूछ लो, ठीक है, अभी एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। बोलो। और आज शाम के सेशन में जरूर आना, क्योंकि उस सेशन के अंदर हम पूरे के पूरे Physical Chemistry के एग्जाम्पलर के थ्रू फिर से कंसेप्ट समझेंगे। मैं आपसे वहां पे क्वेश्चन नहीं पूछूंगा, we are going to explain every question. Is that clear? Her chapter के क्वेश्चंस हम लेंगे एग्जाम्पलर के। एग्जाम्पलर के क्वेश्चन थोड़े से ठीक होते हैं, आंसर्स आपको पता होंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है जो NEET में आया हुआ है या आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो पूछ लीजिएगा, ठीक है। अपने सारे के सारे डाउट्स शाम की क्लास में लेकर आइएगा। वो भी टू वे कम्युनिकेशन पे होगा, गूगल मीट भी होगा, हमारे पास यूट्यूब भी होगा, यूट्यूब का भी सेशन हमारे सामने चल रहा है, so you can ask it thoroughly, ठीक है। कोई कंफ्यूजन? और हां, ये टेबल याद नहीं करना, ठीक है, कहीं इसको याद करने के लिए बैठ जाओ, ये सवाल नहीं पूछा जाता। टाइम छह बजे प्रत्युष, आज शाम को छह बजे। बिल्कुल सही कह रहे हो मोहम्मद परवेज, गूगल मीट पर नेट ज्यादा खर्च होता है, इसलिए जब आपको सवाल पूछना हो तब गूगल मीट पे आ जाना, हर समय थोड़ी ना उसके ऊपर अटक के रहने की जरूरत है। लिंक तो आपको दे ही रखा है। इनऑर्गेनिक कब करवाओगे? तीसरे हफ्ते में। इस हफ्ते फिजिकल हो रहा है, अगले हफ्ते ऑर्गेनिक होगा, उसके अगले हफ्ते इनऑर्गेनिक होगा, ठीक है। ये जो न्यूमेरिकल्स यहां पे दे रखे हैं ना, ये छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स, यहां पे इसको वर्डिंग्स चेंज करके क्वेश्चन बना के आराम से उसमें दिया जा सकता है। वर्डिंग ना भी चेंज करके एज इट इज ये क्वेश्चन दिया जा सकता है, ठीक है। अगेन नॉट टू लर्न, ठीक है। हाँ, बस ये जीरो वाले इंपॉर्टेंट है, ये जीरो किस किस का है ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना, ये सवाल आ सकता है जीरो जिस जिस का है, बस, ठीक है।
We don't have to remember. नहीं, ऐसा नहीं है बेटा, हर चैप्टर रिवाइज ऐसा नहीं है। जहां पे ओर्स वाला है ना, वो हमारे पास मेटलर्जी के अंदर ओर्स वाला टेबल है, वो टेबल याद रखना है। सॉलिड स्टेट के अंदर वो टेबल है ना, जो अल्फा बीटा गामा वाला, वो टेबल याद रखना है, ठीक है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वाला टेबल याद नहीं रखना। तो इसलिए कुछ कुछ टेबल्स का हमें ध्यान रखना पड़ेगा, जो याद करने हैं, जो याद करने, ये वाला टेबल याद नहीं करना, बस इसमें यह ध्यान रखो कि जीरो किस पर है, वो इंपॉर्टेंट है। That is standard state. तो स्टैंडर्ड स्टेट पूछी जा सकती है और स्टैंडर्ड स्टेट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। We have got the standard enthalpy of formation. Standard enthalpy of formation के अंदर एक बात का ध्यान रखना, वन मोल इज फॉर्म्ड। पहली बात है one mole of the substance is formed and from elements. कई बार मजा आता है sir, CO plus half O two gives a CO2, यहां पे डेल्टा एच दे दिया। अब क्या ये स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि CO element नहीं है, कंपाउंड है। Is this clear? नहीं, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज वाला टेबल हरगिज याद नहीं कर सकते निखिल, उनकी वैल्यूज कहां से याद करोगे? हाँ वो याद कर सकते हो। Late professor BCS Mezental had cup made of silver plated gold, ठीक है, वो याद कर सकते हो आप, बस इतनी सी बात है। थोड़ा बहुत कि कौन सा रिएक्टिव कौन सा कम रिएक्टिव है, that order is kind of important. लेकिन जब आपको वो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो वहां पर भी आपको इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे दिया जाता है, वो आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया जाता कि आपको याद होगा, ठीक है। <coughs> देखो यहां पे ये दे दिया ना, where one mole of a compound is formed from its constituent elements, ठीक है। अब थर्मोकेमिकल इक्वेशंस, बस। <coughs> अब ये हमेशा स्टैंडर्ड एंथैल्पी किलोजूल्स पर मोल हो जाएगा, चाहे किसी भी एंथैल्पी की बात करो किलोजूल्स पर मोल ही आता है। ये Hess law of constant heat summation, जितने भी हम थर्मोकेमिकल इक्वेशन, थर्मोकेमिकल कैलकुलेशंस की बात करते हैं वो हेस लॉ बेस्ड है, और उसका बेसिस क्या है? Enthalpy is a state function. ये Hess law of constant heat summation is important, ठीक है। इसके ऊपर बेस्ड भी क्वेश्चन आ सकता है। मतलब कि आप देख सकते हो कि चाहे हम Physical Chemistry के क्वेश्चंस की बात करें तब भी थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है।
Then we have bond enthalpy. अच्छा, एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। डेफिनेशंस हैं ये सारी, ये डेफिनेशन जरूर पढ़ लीजिएगा, कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन हुआ तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि डेफिनेशन बेस्ड देखो थ्योरेटिकल पेपर ज्यादा आने वाला है, न्यूमेरिकल अगर आएंगे तो वो एनसीईआरटी बेस्ड ही आएंगे, रैंडम न्यूमेरिकल्स नहीं आएंगे। इसलिए एनसीईआरटी के जितने भी सॉल्व्ड क्वेश्चंस हैं, अनसॉल्व्ड क्वेश्चंस हैं, इन टेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, वो कर लो, पक्का आपके सारे न्यूमेरिकल सही हो जाएंगे। ठीक है, 173 लाइक्स, जरा पहले 175 करो, 200 लाइक्स हमारा टारगेट है, जल्दी करो 200 लाइक्स। सर ब्लॉक वॉल केमिस्ट्री में जहां यूज लिखा उसको भी याद करना है। ब्लॉक वाली केमिस्ट्री में जहां यूज लिखा है, डिपेंड करता है बेटा, हम मैं बताता चला जाऊंगा कि इस चैप्टर में क्या याद करना है क्या नहीं याद करना। अब हर चैप्टर के अंदर मैं एक जनरल कंसेंसस नहीं दे सकता, फिर कहोगे सर एक्सेप्शन आ गया। जनरलाइजेशन खुद बना देते हो फिर एक्सेप्शन बना देते हो। ठीक है, अच्छा बॉन्ड एंथैल्पी और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी में फर्क आ जाता है। ठीक है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी एक स्पेसिफिक बॉन्ड के लिए होती है। अच्छा ये एक बात और देख लेना, यहां पर रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट्स है, जानते हो क्यों? Because bond energy by default is to break. ठीक है, रिएक्टेंट के बॉन्ड्स ब्रेक हो रहे हैं लेकिन प्रोडक्ट के बॉन्ड्स बन रहे हैं, तो प्रोडक्ट की बॉन्ड एंथैल्पीज नेगेटिव हो जाएंगी क्योंकि वहां पे तो एनर्जी रिलीज हो रही है। ठीक है, अरे मोहम्मद परवेज बेटा, यूजेस हर कोर्स में नहीं होता। थर्मोडायनेमिक्स के यूज अगर पूछा गया तो उसमें क्वेश्चंस आ जाएगा, लेकिन कॉपर सिल्वर गोल्ड का अगर यूज पूछा गया तो वो तो नहीं आता ना, लेकिन एलॉयज का आ जाता है। बेटा हर जगह ना ये कहना मुश्किल हो जाता है कि इसमें से क्वेश्चन आएगा, एक जनरलाइजेशन हर चैप्टर के लिए देना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, फिर जनरलाइजेशन देखिए एक्सेप्शन आ जाएगा। <coughs> ठीक है, और हाँ, नॉट टू लर्न, इसका भी रट्टा मत मार के बैठ जाना, ठीक है जी। प्रत्युष कुछ पूछना है क्या? अच्छा, लैटिस एंथैल्पी एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। Lattice enthalpy of an ionic compound is the enthalpy change occurs when one mole of an ionic compound dissociates, not formed. ये बहुत सारी किताबों में गड़बड़ दे रखी है। And lattice energy is the energy to dissociate the compound into its constituent particle, not when the compound is formed. तो इसीलिए lattice enthalpy is always positive. ठीक है, तो that is why lattice enthalpy is always positive. तो जब लैटिस बनता है तो वो नेगेटिव हम कर देते हैं, तो सब्ट्रैक्ट हो जाती है। ये बात ध्यान रखना, इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि मेजॉरिटी स्टूडेंट गलत कर देंगे, खुद कंफ्यूज हो जाएँगे कि ये तो कोई भी हो सकता है, एनर्जी रिलीज भी होता है। कई कई किताबों में ये देखा था एनर्जी रिलीज और एब्जॉर्ब्ड, ठीक है, either when the substance is formed और डिसोशिएटेड, तो दोनों बोल देते हैं, नहीं, व्हेन इट इज डिसोशिएटेड, ध्यान रखना। और ये आयनिक कंपाउंड के लिए नहीं, बाकियों के लिए भी वैलिड है, ठीक है। तो ये हमारे पास बॉर्न हैबर साइकिल है। बॉर्न हैबर साइकिल बनाना तुम्हारे लिए जरूरी नहीं है, इट इज समथिंग लाइक कि अगर आप बना लोगे तो आपको ये पता चल जाएगा क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं, बाकी आप देख लेना, ठीक है। तो छोटे छोटे कंफ्यूजन हो सकते हैं, वो मैंने आपको बता दिया। अब ये देखो, ये इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वर्ड यूज कर रहे हैं, देख रहे हो, एनसीईआरटी वाले खुद पंगा ले रहे हैं। थर्मो उसके अंदर पीरियोडिक टेबल में बोलते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, यहाँ पे electron affinity. Electron affinity is energy released, जबकि electron gain enthalpy is energy change. Electron affinity और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के साइन ऑपोजिट होते हैं। इज दिस क्लियर? कोई कंफ्यूजन? ये तो ionization energy, electron affinity are defined at absolute zero, जबकि आयोनाइजेशन, ये electron gain enthalpy is defined at 298 kelvin. इसीलिए ये इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के मैग्नीट्यूड में भी फर्क आ जाता है। और ये खतरनाक वाला फॉर्मूला है, एज सच इसका नीट में क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन फॉर्मूला है एनसीईआरटी में। <coughs> अब ये देखो, ये इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी आ गया, ठीक है। तो that is the difference between electron gain enthalpy and electron affinity. बहुत बार स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं ना, sir electron gain enthalpy electron affinity, मैं बोलता हूँ magnitude is nearly the same but signs are opposite. ये देखो, ये माइनस ए इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है। फिगर 6.9 इज इंपॉर्टेंट। ये फिगर नहीं है बेटा, ये बॉर्न हैबर साइकिल है which is going to be created for every reaction. ये डिफरेंट फॉर ईच रिएक्शन, ये हर रिएक्शन के लिए अलग से बनता है। डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड ही आएंगे क्वेश्चन। हाँ क्वेश्चन आ सकता है, क्यों नहीं आ सकता, आएगा डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड ही। लेकिन अगर इस फॉर्मूले के ऊपर क्वेश्चन आया तो it is going to become a bit difficult, isn't it? Enthalpy of solution, enthalpy of dilution, ये बहुत सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, ये ज्यादा कंफ्यूजन नहीं है। अब ये स्पॉन्टेनिटी आ गया, डेल्टा जी। अब डेल्टा जी के बारे में अगर हम बात करें तो please remember exothermic endothermic reaction की स्पॉन्टेनिटी नहीं बताता, डेल्टा जी बताता है, ठीक है। अब कोई यहां पे क्या इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला कैन बी यूज्ड, ये डायरेक्ट पूछा जाएगा। और एक बात का ध्यान रखना, किस टेम्परेचर पे हीट सप्लाई की गई है उस पे एंट्रोपी चेंज हो जाएगी। स्पॉन्टेनिटी में क्या confusion Akshay, what is your confusion with the spontaneity? Delta G निकालो। यहां पे जबरदस्ती की एक्सप्लेनेशन गड़बड़ कर रखी है, एक्सप्लेनेशन दोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। Gibbs energy, Gibbs energy, Gibbs energy, ये रहा हमारे पास equation. This is the most important equation. अच्छा एक बात का ध्यान रखना, delta G is by default defined at constant pressure. अगर हम कांस्टेंट वॉल्यूम की बात करते हैं तो that is delta A, Helmholtz equation और हेल्महोल्ट्ज एनर्जी, ठीक है। ये Gibbs energy it has constant pressure.
at constant pressure, ठीक है। ओके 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 ओके, ये सारा का सारा डेरिवेशन है, लेकिन इस डेरिवेशन के ऊपर ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, ये इंपॉर्टेंट है जो ध्यान रखना पड़ेगा। For any spontaneous reaction delta G is negative, delta G is negative, G नहीं, delta G is negative. Delta G के साथ नेगेटिव का क्या मतलब है? ये थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है, इसकी सीधी सीधी स्टेटमेंट पूछी जा सकती है क्योंकि ये कई बार स्टूडेंट नहीं समझ पाते। और ये दो इक्वेशंस हैं हमारे पास, the relation of delta G with ये, ये टेबल लर्न, ये याद करना है टेबल, ठीक है। इस टेबल की वैल्यू ये आपको बहुत अच्छी तरह याद रखना है। कई बार बोला ना सर टेबल याद नहीं रखने, टेबल याद नहीं, ये वाला टेबल याद रखना है आपको, ओके। और ये प्रॉब्लम्स हैं, छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स हैं, ये पूछे जा सकते हैं। हाँ भाई, किसी को थर्मोडायनेमिक्स में कुछ पूछना है या हम सबसे खतरनाक चैप्टर पे चलें जिसे हम कहते हैं इक्विलिब्रियम? बोलो बोलो, किसी ने कुछ पूछना है? आपको दिया जा सकता है, यहां पे ये टेबल है ना, आपको इक्वेशन है delta G is equal to delta H minus T delta S, ये है आपके पास इक्वेशन। अब आपको क्या किया जा सकता है, डेल्टा एच की वैल्यू दे सकते हैं, डेल्टा टी की वैल्यू दे सकते हैं, डेल्टा एस की वैल्यू दे सकते हैं। फिर पूछा जा सकता है कि द रिएक्शन इज स्पॉन्टेनियस और नॉट, या फिर आपसे कहा जा सकता है कि डेल्टा एस दे दिया, डेल्टा एच दे दिया, टी नहीं दिया। फिर पूछा जा सकता है कि below which temperature it is going to be spontaneous, above which temperature it is going to be spontaneous, ठीक है ना, it will be spontaneous at which of these temperatures, ऐसे सवाल आ सकते हैं, ठीक है, क्लियर। ये पूछा जा सकता है कि if delta G is this, delta S is this and T is this, what will be the value of delta H so that the reaction is spontaneous, ठीक है ना, या फिर what will be the value of delta H अगर डेल्टा जी दे दिया तो। तो इस तरीके से इसी फॉर्मूले पे घुमाया जा सकता है स्पॉन्टेनिटी के ऊपर। समझ में आ गया ना, और किस तरीके से डील करना है आपने, क्योंकि ये टेबल आपको बता रहा है कि किस किस कंडीशन में क्या वैल्यू होनी चाहिए डेल्टा जी की।
सान्या बजाज कह रहे हैं sir what is the difference between enthalpy of solution and that of dilution? Enthalpy of solution is when a dilute solution is formed. Enthalpy of dilution is कि हमारे पास एक solution of a given concentration है, उसको हम डाइल्यूट कर रहे हैं। Is that clear? So that's the difference between enthalpy of solution and that of dilution. Enthalpy of solution के अंदर आप स्पेसिफिक कंसंट्रेशन की बात कर सकते हैं कि इतना कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन बनाने में कितना एंथैल्पी चेंज है सारे के सारे सब्सटेंसेस का, ये बात है। ठीक है, so that's the end of the quick discussion of thermodynamics. किसी ने कुछ पूछना है? नहीं पूछना किसी ने? एब्सोल्युटली क्लियर एवरीबॉडी? किसी ने भी कुछ थर्मोडायनामिक्स के बारे में नहीं पूछना? मतलब कि सारे के सारे सो गए हैं। थर्मोडायनामिक्स के बारे में ना पूछने का मतलब यह है कि सबके सब सो गए हैं। चलो कोई बात नहीं, सो गए तो सो गए। ऑल क्लियर। कपलिंग रिएक्शन का मतलब यह है कि हमारे पास दो रिएक्शंस हैं जिनमें से एक बहुत ज्यादा स्पॉन्टेनियस है और दूसरा कम स्पॉन्टेनियस है या नॉन स्पॉन्टेनियस है। तो बहुत ज्यादा स्पॉन्टेनियस रिएक्शन उस कम स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को अपने साथ खींच लेता है। इट्स समथिंग लाइक कि आपका मूवी देखने का बहुत ज्यादा मन है, आपका एक फ्रेंड कहता है यार मन नहीं है ये, आप कहते हो चल बे मेरे साथ चल, मैं लेके जा रहा हूं ना, तो आप उसको ना मन होते हुए भी काम करवा रहे हो। तो that's what we have spontaneous. लेकिन उसकी वजह से थोड़ा सा काम मुश्किल हो जाता है ना, बस वही बात है। ठीक है, समझ में आ गया कपल्ड रिएक्शन। चलिए, सो दैट वाज थर्मोडायनामिक्स। और अब हमारा आ रहा है खतरनाक चैप्टर जिसे हम कहते हैं इक्विलिब्रियम। 175 लाइक्स, 40, 40 मिनट्स का ये सेशन रह गया है क्योंकि थर्टी थ्री थर्टी पर आपका एक और सेशन होने वाला है वेबिनार। पंखुड़ी मैम और सचिन सर के साथ आपका वेबिनार है, याद है ना आप सबको? 175 लाइक्स, 200 करो यार, थोड़ा सा लगे भी केमिस्ट्री के अंदर भी स्टूडेंट आते हैं। Sir are irreversible process spontaneous? बेटा देखो मुझे नहीं पता आप इरिवर्सिबल प्रोसेस, जो भी प्रोसेस होता है वो इरिवर्सिबल होता है। Every spontaneous process is irreversible, but that doesn't mean that every irreversible process is spontaneous. ऐसा नहीं है।
ठीक है, कोई कंफ्यूजन? चलो, हियर वी हैव इक्विलिब्रियम। अब इक्विलिब्रियम क्या होता है? इक्विलिब्रियम एक्चुअली समझो, ध्यान से समझो, it is the most stable state of the system at the given set of conditions. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात भाई, ये देख रहे हो आप, ये जो दिख रहा है आपको क्यूआर कोड, इस क्यूआर कोड को स्कैन करोगे ना तो आपको एग्जाम्पलर का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, इस क्यूआर कोड की स्कैनिंग में एग्जाम्पलर का लिंक है। मैं भी ट्राई करके देखता हूं एक बार, रुको क्या मिलता है मुझे इस क्यूआर कोड को स्कैन करके। E Pathshala dot nic dot in. हाँ, वीडियो रिसोर्सेज आ रहे हैं, दीक्षा रिसोर्सेज आ रहे हैं, और दीक्षा रिसोर्सेज में क्या है? अच्छा, खासा लंबा चौड़ा है ये, चलो इसके लिए करना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास टाइम हो तो करके देख लेना। एग्जाम्पलर से कितने क्वेश्चन आते हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है बेटा, एग्जाम्पलर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं ये इंपॉर्टेंट है। और एग्जाम्पलर इंडिकेटर्स का क्वेश्चन नहीं, बहुत टाइम तक आए नहीं, इंडिकेटर तो यहाँ पे इक्विलिब्रियम में है भी नहीं। ओके, अच्छा डायनेमिक इक्विलिब्रियम है, ये पढ़ लेना, ये इसमें से क्वेश्चन तो आता नहीं है। ये वाला भी कुछ खास नहीं है, सॉलिड वेपर इक्विलिब्रियम के बारे में कुछ खास नहीं आता है।
ये, ये जो गैसेस इन लिक्विड्स है ना, दिस इज हेनरीज लॉ। ये सॉल्यूशन चैप्टर में ट्वेल्थ क्लास में ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है यार। 178 लाइक्स हैं, 22 लाइक बचे हुए हैं। Are you gonna give me 22 likes more? <clears throat> Anyone नहीं, समवन होगा Patel. Anyone someone was asking me कि एनसीईआरटी में से कितना आएगा। बफर तो इंपॉर्टेंट है बेटा, हैंडरसन हैसलबैक इक्वेशन भी इंपॉर्टेंट है। फिजिकल इक्विलिब्रियम टेबल में से क्या पूछना है उसके अंदर? ये वाला कह रहे हो, ये वाला some features of physical equilibria, इसमें क्या पूछा जाएगा? कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। वेपर प्रेशर कांस्टेंट है, ये तो आपको अलग से पता ही है ना। मेल्टिंग पॉइंट फिक्स्ड है, बॉइलिंग पॉइंट फिक्स्ड है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन के अंदर फिक्स्ड है। ये समरी है बहुत सारी चीजों की। ये रहा हेनरीज लॉ, ठीक है, ये सॉल्यूशन चैप्टर में फिर से है, विच इज ऑफ ट्वेल्थ क्लास, ठीक है। General characteristics of equilibria involving physical processes. अब देखो ये फिजिकल प्रोसेस की बात करते हैं, फिजिकल इक्विलिब्रियम बोलते हैं, I prefer to call it phase equilibrium. और equilibrium is possible only as a close system. Equilibrium physical equilibrium के लिए नहीं, किसी भी इक्विलिब्रियम के लिए। अगर लगातार आप मास चेंज करते रहोगे इक्विलिब्रियम नहीं एस्टैब्लिश होगा, ठीक है। अब ये ध्यान रखो, रिमेन कांस्टेंट, ये कांस्टेंट वर्ड से लोग इक्वल समझ लेते हैं। It is not actually constant, it becomes remain unchanging, ठीक है, they are not changing. Please remember, at equilibrium it is not necessary that concentration masses are going to be equal. They become fixed, they become unchanging. हाँ बेटा प्रत्युष, सेकेंड चैप्टर में सॉल्यूशन अभी लिखा तो है, ठीक है। अनिल वर्मा कुछ पूछना है? Do you want to ask anything?
If anybody wants to join the Google Meet, the link is right there in the description. And the link for the webinar also is there in description. ठीक है? Okay. So all chemical equilibriums are dynamic. ये जरूरत नहीं है हमें, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है कि how, where, where is the equilibrium establish. यहां से ये इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो गया, ठीक है। Reactants decrease till equilibrium and product increases, and we have started with the reactant only, ठीक है, फाइन। ये जो पॉइंट है ना, this is not equilibrium. Equilibrium ये पॉइंट है, इक्विलिब्रियम ये पॉइंट है, हाँ ये इक्विलिब्रियम ये पॉइंट है जहां पे चेंज नहीं हो रहा। तो यहां पर दिस इज स्टार्टिंग कि हमने एच आई से स्टार्ट किया है, यहां पे हमने एच टू आई टू से स्टार्ट किया फ्रॉम एच आई, यहां पे starting from H two plus I two, ठीक है। Equilibrium can be attained from the product side और द रिएक्टेंट साइड, किसी भी डायरेक्शन से हम इक्विलिब्रियम अटेन कर सकते हैं। ये बात तो समझ में आती है ना आपको। Law of chemical equilibrium and equilibrium constant. Law of chemical equilibrium में क्या गुल्डबर्ग एंड वागे लॉ बता रहे हैं ये? अच्छा, ये है इक्विलिब्रियम इक्वेशन, इसमें solvent, solids, immiscible liquids are not included, ठीक है। यहां पे solids, solvent, immiscible liquids are not included. Is that clear? ये रहा गुल्डबर्ग एंड वागे।
वैसे गुल्डबर्ग एंड वागे लॉ का जो लॉ है वो केमिकल काइनेटिक्स के लिए है, केमिकल काइनेटिक्स का ही लॉ हम यहाँ इक्विलिब्रियम में यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब कुछ कुछ जो कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को होती है ना, वो यहाँ पर क्लियर हो जाएँगी एनसीईआरटी के थ्रू। मैंने एनसीईआरटी इसीलिए खोल रखी है कि एनसीईआरटी में जो दे रखा है वही मैं आपको बताता चला जाऊँ। अब ये नॉट टू लर्न, ये टेबल थोड़ा ना याद करते फिरोगे, ये तो सिर्फ समझाने के लिए दे रखा है, ठीक है, ये भी याद करने के लिए नहीं है, ये यूज करके सॉल्व करने के लिए है। अच्छा, एक बात और ध्यान रखना, इक्विलिब्रियम रिएक्शन, इक्वेशन नहीं, reaction is a single step simple reaction. It's a single step simple reaction. इसीलिए स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऑर्डर बन जाते हैं। सो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट बिकम ऑर्डर्स। ये चीज एक क्वेश्चन में दे रखी है एनसीईआरटी के। देखो मैं दिखाता हूं तुम्हें कौन सा पेज है, ये नाइन्थ पेज है ना, ये देखते हैं एक मिनट। सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी में है। एक मिनट, किसमें दे रखा है?
कहाँ गया ये देखो, both the forward and reverse reaction equilibrium are elementary bimolecular reactions. ये लाइन अच्छा खासा व्यक्ति को कंफ्यूज कर दे। अरे भैया, हमने पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर ये मान रखा है कि हर रिएक्शन जो इक्विलिब्रियम में दे रखा है वो एलिमेंट्री रिएक्शन है, तभी हम उसको सीधा सीधा स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट को एज एन ऑर्डर यूज कर पा रहे हैं। ठीक है, अनिल वर्मा कुछ पूछना है आपने? आपका कैमरा ऑन हो गया था, कोई कंफ्यूजन इसमें किसी को? ठीक है, इज दिस क्लियर? 180 लाइक्स हमारे पास हो चुके हैं भाई। अभी किसी ने अगर लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो। 200 लाइक्स तो हो ही जाने चाहिए, तो पता चलेगा कि वेबिनार में ज्यादा लाइक्स आ गए हैं और पता चलेगा कि फिर सब कह रहे हैं कि ये देखो केमिस्ट्री में कम आते हैं, फिजिक्स वो बॉटनी जूलॉजी में ज्यादा आ जाते हैं। ठीक है ना? हाँ, for elementary reaction order is equal to the molecularity, इसी को तो एलिमेंट्री रिएक्शन बोला जाता है। ठीक है, okay, so we got 120, 183 likes. Okay, चलो इसमें आपने क्या पूछना है? कुछ पूछना है इक्विलिब्रियम चैप्टर में से तो जरूर किसी ना किसी ने कुछ तो पूछना ही होगा। ये देखो, ये रहा डेफिनेशन। अच्छा, एक कुछ छोटी-छोटी बातें और भी हैं इसमें जो मुझे लगता है स्टूडेंट कई बार गलती कर देते हैं। ये तो पता ही है ना, equilibrium constant for the reverse reaction is the inverse of the equilibrium constant. अगर इक्विलिब्रियम को, अगर आप इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई करते हो तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की पावर 2 हो जाती है। अगर आप 2 से डिवाइड कर दोगे तो उसका अंडर रूट हो जाएगा। ठीक है, whichever number you multiply the equilibrium, uh, equation with, that becomes the power of the equilibrium constant. ठीक है, ये रिलेशन दे रखा है इन्होंने। <coughs> ये न्यूमेरिकल्स जो पूछे जा सकते हैं आपको एग्जाम में, ठीक है। अब होमोजेनियस इक्विलिब्रियम, बेटा एक बात का ध्यान रखना, होमोजेनियस इक्विलिब्रियम के सिर्फ दो पॉसिबिलिटीज है, सिर्फ दो पॉसिबिलिटीज। एक, the all the components are in gaseous state, दूसरा all components are in a common solvent as a solution. बस कोई भी अगर सॉलिड इन्वॉल्व है इट्स हेट्रोजीनियस, और कोई नॉन मिसिबल लिक्विड है इट इज हेट्रोजीनियस, अगर कोई गैस और लिक्विड इन्वॉल्व है इट इज हेट्रोजीनियस। तो होमोजेनियस इक्विलिब्रियम हमारे पास बहुत लिमिटेड है, either these are equilibrium in gaseous state और इन सॉल्यूशन, बस। ठीक है। गैशियस सिस्टम के अंदर हम पार्शियल प्रेशर यूज कर सकते हैं और हमारे पास के पी आ जाता है, ठीक है। अब ये एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन के अंदर जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू कम होती है, और एंडोथर्मिक के लिए टेम्परेचर बढ़ाने के साथ साथ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू बढ़ती है। तो this is actually exothermic reaction, ठीक है। यहां पर this again is exothermic reaction. Now this is an endothermic reaction, तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा रहे हो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू बढ़ती चली जा रही है। ये बात समझ में आ रही है? किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें? डेली कितने चैप्टर का रिवीजन करें बेटा? हम तो आपको पांच पांच चैप्टर का एक दिन में करवा देंगे, आप कितना कर सकते हो ये बताओ, ठीक है। लगता है सारे के सारे स्टूडेंट थक गए हैं इसलिए गायब हो गए हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, डोंट वरी। रिडॉक्स चैप्टर मैं अभी नहीं करवा रहा हूं, रिडॉक्स चैप्टर मैं आपको शाम को करवा दूंगा, फिर उसके बाद क्वेश्चंस कर लेंगे। रिडॉक्स चैप्टर तो बहुत इजी है वैसे भी, करना क्या है उसके अंदर, ठीक है। ओके, बस एक छोटी सी चीज मुझे आपको और बतानी है। प्रॉब्लम 7.4, बेटा जितने भी सॉल्व्ड क्वेश्चन है वो तो सारे इंपॉर्टेंट है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। अच्छा, अब ये इंपॉर्टेंट है, ये चीज यूनिट्स ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, ठीक है। अब ये देखो, equilibrium constants can also be expressed as dimensionless quantity, ठीक है, क्लियर। तो ये ध्यान रखना, thus in this system जहां पे we are talking about standard states, KP and KC are both dimensionless quantity but have different numerical values due to different standard states. Is this clear? The equilibrium constant as such is a dimensionless quantity. ये देखो, ओके, समझ में आ रही है बात? तो equilibrium constant under the standard state is having the value, the units as dimensionless. अब ये predicting the extent of the reactions, ये हमें पता है। Direction of the reaction, reaction quotient, I hope आपको याद है। ये चैप्टर काफी डिफिकल्ट है, इसको हम आधे घंटे में या पंद्रह मिनट में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास 185 लाइक्स हो चुके हैं, पंद्रह लाइक फिर रह जाएँगे लगता है आज के सेशन के। चलो कोई बात नहीं, देखते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चंस आप करके आज मुझसे पूछ सकते हो। Are you gonna do it या नहीं करोगे? इस चैप्टर के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत सारी चीजें। एक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के मैंने रिएक्शन बता दिए, फैक्टर्स अफेक्टिंग इक्विलिब्रियम हमें पता है। अच्छा, एक बात का ध्यान रखना, कैटलिस्ट, कंसंट्रेशन, पार्शियल प्रेशर से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट चेंज नहीं होता, ठीक है। और कैटलिस्ट से तो इक्विलिब्रियम पोजीशन भी चेंज नहीं होती, ओके। अगर हम इनर्ट गैस की बात करते हैं, इनर्ट गैस भी एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। Inert gas at constant volume does not make any difference. Inert gas at constant pressure, reaction उस डायरेक्शन में जाएगा जहाँ पे गैसियस मोल्स ज्यादा है, ठीक है। ओके, अब ये देखो इनर्ट गैस एडिशन, ध्यान रखना इसको, ये इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर एक पूरा एक पैराग्राफ यहाँ पे इन्होंने दे रखा है। इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर हमें समझ में आ गया है। मेंटी क्विज बेटा फ्राइडे को होती है ना सर? हम फिजिकल रिवाइज एनसीईआरटी से करें या नोट से? अगर आपने notes बना रखे हैं तो नोट से, अगर नहीं बना रखे तो एनसीईआरटी से। NCERT equilibrium chapter, thermodynamics chapter काफी बड़े हो जाते हैं, ठीक है। ये इफेक्ट ऑफ द कैटलिस्ट है, कैटलिस्ट अफेक्ट नहीं करता इक्विलिब्रियम या इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को, लेकिन हाँ इक्विलिब्रियम जल्दी अटेन हो जाता है। कोई कंफ्यूजन किसी को? 187 लाइक्स, 13 लाइक्स रह गए अभी तक, क्या करें? जिसने लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक करो। ओके, आयनिक इक्विलिब्रियम ध्यान रखना, this type of equilibrium involving ions in aqueous solution. We are going to talk only about aqueous medium. ठीक है, आई थिंक हम इक्विलिब्रियम के जो क्वेश्चंस हैं उसी के थ्रू हम इक्विलिब्रियम चैप्टर करें तो ये ज्यादा अच्छा लगेगा। वाओ, 191, यार अब, अब तो लालच आ गया। नाइंटीज में आने के बाद सेंचुरी मारे बिना हटना अच्छा नहीं लगता। हम्म, conjugate acid, conjugate base, acid base का आपको पता है ना, कंफर्म हो गया क्या? पीवाईक्यू से कितना क्वेश्चन आता है बेटा मुझे नहीं पता कितना क्वेश्चन आएगा, लेकिन हाँ ये है कि पीवाईक्यू, अब पीवाईक्यू का सिग्निफिकेंस जरा कम होता जा रहा है क्योंकि हर साल सिलेबस ही बदल जाता है। ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम आ जाती है, ये छोटी छोटी प्रॉब्लम है ये, ये सारी। Lewis acids and Lewis bases में क्लासिफाई करना है, सिंपल सा ionization of acid and bases अगर किया हुआ तो अच्छी बात है। PH scale, pH scale is only for aqueous medium, ठीक है। 190 पे अटके पड़े हैं, कहां गया बाकी लाइक्स? 200 लाइक्स तो हो ही जाने चाहिए थे।
ओके, अच्छा हाँ, यहाँ पे देखो activity of hydrogen, activity of hydrogen again is a dimensionless quantity, तो इसलिए ये भी एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी हो जाती है। यहाँ पे किसी ने कुछ पूछना है? Anyone has to ask anything here? हाँ क्लियर है तो वो तो बढ़िया है। और हमारे पास कितने लाइक हो गए यार? 191, 192, 8 लाइक्स, 24 वाचिंग, पता नहीं, नहीं होंगे शायद। हाँ ओके, कुछ भी किसी ने इसमें कुछ पूछना है? क्योंकि यहाँ पे तो ईच एंड एवरी टॉपिक है, अभी सारे के सारे जो सॉल्व न्यूमेरिकल्स हैं वो तो आपको देखने ही देखने हैं। अगर किसी में कोई दिक्कत होगी तो आज शाम की क्लास में आप पूछ सकते हो। ये नया नॉट टू लर्न, ये क्या याद करोगे? दिया जाएगा अगर वैल्यूज पूछी जाएँगी तो, ठीक है। अमोनिया एसिटिक एसिड इतना अगर थोड़ा सा याद रह जाए तो अच्छा है, वरना वो भी वैल्यूज दी जाती है। ये देखो हाइड्रोलिसिस ऑफ द सॉल्ट भी दे रखा है, ये फॉर्मूला दे रखा है, किसका दे रखा है? That is for weak acid and weak base, यही दे रखा है, इसी का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब ये रहा बफर सॉल्यूशन के बारे में दे रखा है, प्रिपेयरिंग एसिडिक बफर दे रखा है। ये हैंडरसन हैसलबैक इक्वेशन है, this is Henderson's Hasselbalch equation for basic buffer, pOH है ये रहा हैंडरसन हैसलबैक इक्वेशन, बाल्च, ठीक है। Then we have the solubility product, ये जरा देख लेना, सॉल्युबल, स्लाइटली सॉल्युबल और स्पेरिंगली सॉल्युबल किसे कहते हैं, नॉट टू लर्न। कहीं ये टेबल या रट्टे मारने के चक्कर में मत पड़ जाना, इनमें से कोई टेबल रट्टे मारने के लिए नहीं है। And we have 194 likes, 6 likes और चाहिए, 200 लाइक हो जाने चाहिए, बुरा लगेगा वरना। ओके, कॉमन आयन इफेक्ट और सॉल्युबिलिटी, 195. किसी ने कुछ पूछना है? क्योंकि we are ending the session and we are going to start the session, restart the session at 6 PM. Anyone has to ask anything? Rinki, क्या समझ में नहीं आया? पूनम, हम पीवाईक्यू कर लेंगे। पीवाईक्यू का मेंटी क्विज करने का कोई फायदा नहीं है। पीवाईक्यू अगर सबको रटे पड़े तो क्या मेंटी क्विज करेंगे हम उसका? प्रियल, हाँ भाई, किसी ने कुछ पूछना है? हम 195 लाइक पे अटके पड़े हैं। इक्विलिब्रियम एक खतरनाक और इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे 3 क्वेश्चन आ जाते हैं NEET एग्जामिनेशन में। चलिए, तो इसी के साथ आज का ये वाला सेशन हम समाप्त करते हैं। 6 बजे हम करने वाले हैं Physical Chemistry के 11th क्लास के सारे के सारे क्वेश्चंस। हाँ, कल सेम टाइम पर रहेगा पार्ट 2, ठीक है? ओके देन, बाय बाय, मिलते हैं आपसे with 6 PM with all the questions, ठीक है? किसी को कोई बात? Okay, bye bye, take care, bye, मिलते हैं शाम को। और लाइक कर देना जिसने लाइक नहीं किया है। बाय।